हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपका vstar education YouTube channel पे। और आज के इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं जहां से हमने कल छोड़ा था, यानी कि Nucleic acid हम कल पढ़ रहे थे और Nucleic acid में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था। तो जहां से हमने कल छोड़ा था हम वहीं से स्टार्ट करेंगे। अगर आप डायरेक्ट इस क्लास पर जंप किए हो तो इससे पिछला लेक्चर आपको Nucleic acid का देखना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं Nucleic acid के बारे में। तो हमने देख लिया था बेसिक के Nucleic acid की डिस्कवरी किस प्रकार से हुई, किस प्रकार से Nucleic acid को नाम दिया गया, Nucleic acid का मतलब क्या होता है, ये हम कल देख चुके हैं। इसके बाद हमने इसमें जो जो आपके कंपोनेंट पाए जाते हैं Nucleic acid में उन सब के बारे में बात की कि आपके कौन-कौन से कंपोनेंट Nucleic acid में पाए जा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद हमने Nucleic acid कंपोनेंट यहाँ पर लिख के बताए थे आपको कि आपका ट्राइफॉस्फेट क्या होता है, आपका शुगर क्या होता है, आपका नाइट्रोजनस बेस क्या होता है, तो वो सब हम आपको बता चुके हैं कल वाले लेक्चर में। इसके बाद ये हमने कुछ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन देखा था आपका कि Nucleic acid का फॉर्मेशन किस प्रकार से आपका होता है। हमने बात की थी कि प्यूरिन कितने टाइप का होता है, पिरामिडीन कितने टाइप का होता है। प्यूरिन के अंदर अगर एडेनिन ग्वानिन पाया जा रहा है तो उसके कौन से कार्बन पे कौन सा ग्रुप पाया जाएगा, यानी कि अमीनो ग्रुप कहाँ पर पाया जा रहा है, ऑक्सी ग्रुप कहाँ पर पाया जा रहा है। सेम पिरामिडीन में भी हमने देखा था कि साइटोसिन, यूरेसिल, थायामीन, ठीक है। तो हमने देखा था कि कौन सा ग्रुप कहाँ पर प्रेजेंट है। इसके अलावा भी मैं कल आपको बहुत कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। हमने बॉन्ड देखे थे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बॉन्ड देखे थे कि कहाँ पर हमारे बॉन्ड बनते हैं और कौन-कौन सा बॉन्ड किस जगह पर हमारा प्रेजेंट होता है। याद रखना Nucleic acid जो बेसिकली जुड़े हुए होते हैं वो जुड़े हुए होते हैं आपके फास्फोडाइएस्टर बॉन्ड से, इस वाले बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं। और आपको पता होगा अगर आपने केमिकल बॉन्डिंग क्लास देखी होगी कि ये चारों बॉन्ड आपके कैसे हैं, ये चारों बॉन्ड आपके कोवेलेंट बॉन्ड हैं, जबकि हाइड्रोजन बॉन्ड जो है आपका नॉन कोवेलेंट बॉन्ड में आता है। यानी कि इनकी एनर्जी, इनकी बॉन्ड एनर्जी जो है काफ़ी हाई होने वाली है कंपेयर टू इस हाइड्रोजन बॉन्ड के, ठीक है ना। तो आपको इतनी बात भी पता होनी चाहिए। इसके बाद हमने देखा था कि किस प्रकार से आपका ट्राइफॉस्फेट बन रहा था, ट्राइफॉस्फेट, ट्राइफॉस्फेट का क्या मतलब था, आपका पूरा एक न्यूक्लियोटाइड किस प्रकार से फॉर्मेशन हो रहा था। तो देखो ये तो एक आपका न्यूक्लियोटाइड है पूरा का पूरा, मैंने कल आपको बताया था कि ये आपका एक न्यूक्लियोटाइड है। बट क्या हो अगर हम हमें इसको एटीपी में तब्दील करना हो, एटीपी में चेंज करना हो, तो अगर देखो आपने एटीपी पढ़ा है तो बहुत अच्छी बात है, एटीपी नहीं पढ़ा तो और भी अच्छी बात है। एटीपी को डिस्कवर किया था लोहमैन ने, लिपमैन को एटीपी का फादर बोलते हैं, ठीक है ना। एक एटीपी में जो है आपकी 18 किलो कैलोरी प्रेजेंट होती है।
अब देखो अगर हमें एटीपी की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए सबसे पहले, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी कि तीन फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट होते हैं, हैं इसमें एक पेंटोज शुगर होती है, है इसमें प्रेजेंट। अगर ये वाला जो आपका ग्रुप है ये अगर एडेनिन हो जाए, यानी कि ये नाइट्रोजनस बेस आपका एडेनिन हो जाए, तो ये आपका एक एटीपी की स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। अब ये एक एटीपी की स्ट्रक्चर है, अगर ये वाला जो नाइट्रोजनस बेस है ये आपका एडेनिन हो जाए तो, ठीक है ना, क्योंकि देखो एक एडेनिन है, फॉस्फेट से लिंक है और तीन फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है। अगर मैं आपको यहीं पर एटीपी थोड़ा सा समझाना चाहूँ तो इसमें जो आपका एटीपी होता है या फिर कोई सा भी अदर मॉलिक्यूल जैसे जीटीपी, एटीपी, आपका सीटीपी, ठीक है ना, तो ये हायर न्यूक्लियोटाइड में गिने जाते हैं। हायर न्यूक्लियोटाइड में क्यों गिने जाते हैं? क्योंकि इनके पास फॉस्फेट एक से ज़्यादा होते हैं। याद रखना आपके लोअर न्यूक्लियोटाइड और हायर न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं। लोअर न्यूक्लियोटाइड में आपका एक फॉस्फेट पाया जाता है, जबकि आपके हायर न्यूक्लियोटाइड में आपके एक से ज़्यादा फॉस्फेट ग्रुप पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो इसमें आपके कितने फॉस्फेट ग्रुप पाए जा रहे हैं? तीन फॉस्फेट ग्रुप पाए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये है आपका एटीपी। मान लो आपका, मैं यहाँ पर इसको एटीपी लेकर के चल रहा हूँ कि ये आपका एक एटीपी है। तो देखो यहाँ पर ये बनेगा पहला बॉन्ड, ये बनेगा दूसरा बॉन्ड एंड ये बनेगा तीसरा बॉन्ड फॉस्फेट में, ठीक है ना। इसको बोलते हैं आपका अल्फा, इसको क्या बोलेंगे? अल्फा, इसको बोलेंगे आपका बीटा फॉस्फेट एंड इसको बोलेंगे आपका गामा फॉस्फेट। यानी कि ये वाला हो गया आपका अल्फा फॉस्फेट, ये वाला हो गया बीटा फॉस्फेट, ये हो गया आपका गामा फॉस्फेट। तो अल्फा फॉस्फेट आपका किससे लिंक है? आपका अल्फा फॉस्फेट जो पेंटोज शुगर है उसके फाइव वे कार्बन से लिंक है, ठीक है ना, फाइव वे कार्बन से लिंक है। अब बीटा किससे लिंक है? बीटा आपके अल्फा से लिंक है। और आपके गामा किससे लिंक है? गामा है बीटा से लिंक। यानी कि हम कह सकते हैं कि ये जो आपका अल्फा है ये लिंक है किससे? आपका फाइव कार्बन से, ठीक है ना, पेंटोज फाइव कार्बन से। और ये जो बीटा लिंक है ये लिंक है आपका अल्फा से, ठीक है ना। और ये जो आपका गामा लिंक है ये लिंक है आपका बीटा से, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर इनकी डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी होती है, यहाँ पर इन बॉन्ड की डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी होती है। मान लो अगर हम यहाँ से ये जो है ब्रेक करेंगे, ये बॉन्ड ब्रेक करेंगे, तो यहाँ पर जो एनर्जी है वो three point three point three kilo calorie के आसपास मिलने वाली है, ठीक है ना, थ्री पॉइंट थ्री कैलोरी के आसपास मिलने वाली है। अगर हम ब्रेक जो है अपना ए, जब देखो एटीपी से हम एडीपी में जाते हैं, एटीपी से एडीपी में जाते हैं, तो उसको बोलते हैं एक्सोगोनिक रिएक्शन। एक्सोगोनिक रिएक्शन जहाँ से हमें एनर्जी मिलती है, ठीक है ना, जहाँ से हमें एनर्जी मिलती है। तो वो एडीपी तो जो हमारा एटीपी होता है वो एडीपी में किस कैसे चेंज होता है, तो यहाँ से गामा फॉस्फेट ही रिमूव होता है, यानी कि एक पीआई हमारा बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। जब एटीपी से एडीपी में चेंज होगा तब हमको 3.3 कैलोरी जो एनर्जी है वो मिलने वाली है, ठीक है। इसके बाद अगर एडीपी से एएमपी में चेंज हो रहा है, एडीपी से एएमपी में चेंज हो रहा है, तब ये बीटा ग्रुप रिमूव होगा और यहाँ पर जो एनर्जी होती है वो होती है 7.6 के ऑलमोस्ट नियरली, ठीक है ना। तो ये मैं आपको नियरली वैल्यू बता रहा हूँ, इस बात को भी याद रखना, ये एग्जैक्ट वैल्यू हो भी सकती है या नहीं भी हो सकती, बट नियरली 7.6 है, ठीक है ना। एनसीईआरटी में आपकी आई थिंक, क्योंकि देखो मैं क्यों इस बात को कह रहा हूँ, एनसीईआरटी में कुछ और दे रखी है, बोयट एंड बोयट में कुछ और दे रखी है, लेनिंजर में कुछ और दे रखी है, किसी दूसरी बुक पर चले जाओ तो कुछ और दे रखी है, तो इसलिए इसको हमेशा जो है नियरली वैल्यू लेकर के चलो, ठीक है ना। अब देखो अंतर तो काफ़ी सारा है ना, 3 में और 7 में तो काफ़ी सारा अंतर है, तो आप आराम से पहचान जाओगे। अब देखो यहाँ पर हमारा डाई न्यूक्लियोटाइड से मोनोन्यूक्लियोटाइड बन गया। मोनोन्यूक्लियोटाइड में मतलब जो मोनोफॉस्फेट है ये वाला, अब देखो अगर इतनी फॉर्म हो तो ये क्या बनाएगा, ये अब बनाएगा एक न्यूक्लियोटाइड, ये अब एक न्यूक्लियोटाइड बनाएगा, क्योंकि यहाँ से अल्फा भी गया बीटा भी गया, ठीक है ना, अल्फा भी गया बीटा भी गया, बट अल्फा बीटा गामा जब तीनों प्रेजेंट थे तब ये बनाया था ट्राइफॉस्फेट, ठीक है ना, ट्राइफॉस्फेट। और अकॉर्डिंग टू दिस बेसिक जो नाइट्रोजनस बेस था इसके अकॉर्डिंग इसका नाम दिया जाता है। अगर ए ए है यानी कि एडेनिन है तो इसको बोलेगा एटीपी यानी कि एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अगर ये सी है साइटोसिन तो साइटोसिन ट्राइफॉस्फेट बोलेंगे इसको। जी है ग्वानिन ट्राइफॉस्फेट बोलेंगे इसको। तो जितने भी एक से ज़्यादा अगर आपके फॉस्फेट ग्रुप प्रेजेंट हैं तो उसको बोलेंगे हायर न्यूक्लियोटाइड। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। देखो हम एटीपी, मैंने आपको आपको यहीं पर एटीपी बता दिया, जीटीपी यहीं पर बता दिया, सीटीपी यहीं पर बता दिया, इसी के थ्रू आपको टीटीपी, टीटीपी भी यहीं पर हो जाएगा अगर ये नाइट्रोजनस बेस आपका टी होगा तो, ठीक है ना। तो आप इस टी फॉर थायमिन, इतना तो देखो अब आपको एडेनिन की जो शॉर्ट फॉर्म है उसको ए बोलते हैं, ग्वानिन की शॉर्ट फॉर्म को जी बोलते हैं, साइटोसिन की शॉर्ट फॉर्म को आपका सी बोलेंगे, यूरेसिल की शॉर्ट फॉर्म को आपका यू बोलेंगे, एंड थायमिन की शॉर्ट फॉर्म को आपका टी बोलेंगे। तो इतना आपको पता होया, पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो अब देखो हमने क्या बात करी कि अगर तीन फॉस्फेट प्रेजेंट है, ये तीन फॉस्फेट प्रेजेंट है तो ये हायर न्यूक्लियोटाइड है, और डिपेंड करता है कि इस न्यूक्लियोटाइड का जो नाम है वो क्या है इस नाइट्रोजनस बेस के अकॉर्डिंग। टीटीपी भी हो सकता है, एटीपी भी हो सकता है, जीटीपी भी हो सकता है, सीटीपी भी हो सकता है, यानी कि ट्राइफॉस्फेट यहाँ पर आ रहे हैं। मैंने आपको बता दिया है कि पहला अगर ये वाला अल्फा सबसे पहले जो ब्रेक होगा ये वाला गामा जाएगा ना, ठीक है ना। तो सबसे पहले ये गामा जो है ब्रेक होता है, उसके बाद ये बीटा ब्रेक होता है, ठीक है ना, बीटा ब्रेक होता है, देन अल्फा ब्रेक होता है आपका, ठीक है। तो बॉन्ड जो टूटेगा वो इस प्रकार से टूटेगा, यानी कि पहला पीआई यहाँ से, दूसरा पीआई यहाँ से, और अगर ज़रूरत पड़ी ज़रूरत पड़ी तो तीसरा पीआई यहाँ पर समाप्त हो जाता है, ठीक है ना। तो अब देखो ये तो था हायर न्यूक्लियोटाइड, अगर हम इसको सिंपल न्यूक्लियोटाइड यानी कि लोअर न्यूक्लियोटाइड में चेंज करें तो अब हम कह सकते हैं अगर आपका एक फॉस्फेट ज्वाइंट है, यानी कि इतना पार्ट, इतना पार्ट अब बनाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड सिंपल सा, ठीक है ना। ये यहाँ पर जो साइड लिखा हुआ है ये साइड केवल किसके लिए है, जो देखो यहाँ पर इसको और ढंग से समझ लो चाहो तो आपका नाइट्रोजनस बेस और आपका पेंटोज साइकिल मिलकर के क्या बनाता है, नाइट्रो नाइट्रो न्यूक्लियोसाइड्स बनाता है, ठीक है ना। पेंटोज साइकिल एंड आपका जो नाइट्रोजनस बेस है मिलकर के न्यूक्लियोसाइड्स बना रहा था। इसके बाद एक फॉस्फेट लगा तो अब इसको बोलेंगे न्यूक्लियोटाइड। अब इसको साइड ना बोल करके हम बोलेंगे न्यूक्लियोटाइड, ठीक है ना। यहाँ पर इस डायग्राम में गलत लिखा हुआ है, इस बात को अभी ध्यान रखना, ठीक है ना। न्यूक्लियोटाइड मोनोफॉस्फेट, इसके बाद ये डाइन्यूक्लियोटाइड बन जाएगा, डाइन्यूक्लियोटाइड कह लो या फिर न्यूक्लियोटाइड डाइफॉस्फेट कह लो, तो ये आपका टाइड हो जाएगा, साइड नहीं होने वाला, टाइड होने वाला है, ठीक है। याद रखना अगर साइड आई, देखो यहाँ पर दो शब्द आते हैं, एक तो आता है I S D, I S D, ठीक है ना, यानी कि साइड, साइड अगर आ रहा है तो वहाँ पर केवल दो नाइट्रोजनस बेस और फॉस्फेट की बात, नाइट्रोजनस बेस एंड आपका पेंटोज साइकिल की बात करी गई है। और अगर आपका टाइड आ रहा है तो वहाँ पर आपका तीनों की बात करी जाएगी, चाहे फॉस्फेट हो, नाइट्रोजनस बेस हो, पेंटोज साइकिल हो, तो तीनों की बात करी जाएगी। तो यहाँ पर सब जगह ये क्या है, ये टाइड है, यानी कि न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है। तो आपको इस बात को याद रखना है। तो चलिए अब आपको इतनी बात पता चली तो अच्छी बात है, अब थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं। अब आपको पता चल गया होगा कि एटीपी, टीटीपी ये सब चीज़ क्या होते हैं, सीटीपी क्या होता है, और इनको हायर न्यूक्लियोटाइड क्यों बोल देते हैं, इनको हायर न्यूक्लियोटाइड क्यों बोल देते हैं। यहीं पर एक बात याद रखना कि ये न्यूक्लियोटाइड होते हैं ये एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं। अब एनर्जी कैसे प्रोवाइड करा रहे हैं, क्योंकि हमने एटीपी पढ़ा, एटीपी हमारा एनर्जी प्रोवाइड करा रहा है, तो इस वजह से ये न्यूक्लियोटाइड एनर्जी प्रोवाइड हमें करवाते हैं, ठीक है। तो चलिए और आगे बढ़ते हैं। और अगर मेरी स्पीड ज़्यादा है तो अपनी स्पीड को आप मतलब जो मोबाइल से स्पीड को स्लो कर सकते हो, और अगर स्पीड कम है तो अपने अपने मोबाइल से ही स्पीड को बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो नाइट्रोजनस बेस पे चलते हैं। नाइट्रोजनस बेस पे हम देखने वाले हैं यहाँ पर पेयरिंग, क्योंकि हमने ऑलरेडी पढ़ रहा है पढ़ लिया है कि जो आपका पिरामिडीन होता है उसमें तीन प्रकार के नाइट्रोजनस बेस आते हैं, साइटोसिन, यूरेसिल, थायमीन। था अगर यूरेसिल है तो वो आरएनए में पाया जाएगा और थियामीन है तो वो आपका डीएनए में पाया जाएगा। सेम प्यूरिन में आपके दो आपके क्या आने वाले हैं, नाइट्रोजनस बेस आने वाले हैं, एडेनिन तथा ग्वाइनिन, इस पे हमने जो बेसिक ग्रुप पाए जाते हैं वे भी देख लिया कि ऑक्सी ग्रुप कहाँ पर पाया जा रहा है, मिथाइल ग्रुप कहाँ पर पाया जा रहा है, ठीक है ना, किस में मिथाइल ग्रुप पाया जा रहा है, तो मिथाइल ग्रुप याद रखना केवल और केवल थायमीन में पाया जाता है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन उठता है, देखो यहीं पर मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि compare to RNA DNA is more stable why, यानी कि आरएनए के मुकाबले डीएनए आपका मोर स्टेबल है, ऐसा क्यों, ठीक है। तो उसका जवाब है, चलो उसका जवाब जो है, एक जवाब एक आंसर यहीं पर समझ लो, क्योंकि जो डीएनए होता है, डीएनए के पास मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है। इस मिथाइल ग्रुप के कारण यहाँ पर क्या होने वाला है कि ये स्टेबल फॉर्म प्रदान करता है जो भी न्यूक्लियोटाइड की स्ट्रक्चर रहती है उसको, ठीक है ना। तो इस मिथाइल ग्रुप के कारण जो न्यूक्लियोटाइड की स्ट्रक्चर है उसको क्या करता है, ये स्टेबल मतलब स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराता है। जबकि यूरेसिल में ऐसा कुछ नहीं होता, यूरेसिल में कोई थायमीन ग्रुप नहीं होता। तो एक तो जवाब मिल गया आपको यहाँ पर, ठीक है ना, एक जवाब मिल गया यहाँ पर नाइट्रोजनस बेस में। एक जवाब है इसका पेंटोज शुगर में। पेंटोज शुगर में कैसे कि देखो जो आपका आरएनए है, आरएनए पे हमने देखा था जो आपका टो दूसरा कार्बन था, ठीक है ना, दूसरा कार्बन था, वहाँ पर आपका OH ग्रुप पाया जाता था। वहाँ पर क्या पाया जाता था आपका, OH ग्रुप पाया जाता था। जबकि जो डीएनए है, जो आपका डीएनए है, दूसरे कार्बन पे आपका केवल H ग्रुप पाया जाता है। केवल क्या पाया जाता, H ग्रुप पाया जाता। अब मुझे एक बात बताओ कि रिएक्शन कौन फास्ट करेगा, रिएक्शन कौन फास्ट करेगा, यहाँ पर कौन अधिक से हाइड्रोजन बॉन्ड पहले बनाएगा या फिर OH जल्दी से बॉन्ड बनाएगा। तो याद रखना यहाँ पर जो OH की बॉन्ड बनाने की कैपेबिलिटी है बहुत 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 ही फास्ट होते हैं, यानी कि बहुत तेज़ी से कंपेयर टू इस हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन पे कोई चार्ज नहीं है यहाँ पर इस टाइम पर, जबकि जो ओ यहाँ पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, OH ग्रुप है, इस पे एक चार्ज होता है, पार्शली निगेटिव चार्ज होता है, इस पे याद रख लेना, और ये न्यूक्लियोफिलिक अटैक करता है। इसलिए आप देखते होंगे अगर इन्वायरमेंट में, कभी भी इन्वायरमेंट में आपका आरएनए स्टेबल नहीं हो सकता, ठीक है ना, इन्वायरमेंट में यानी कि ओपन सिस्टम में अगर आरएनए सेल के बाहर निकल गया, सेल के सेल के बाहर निकल गया तो तुरंत डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है ना। जबकि डीएनए जो है अगर सेल के बाहर निकलता है तो उसके थोड़े से चांसेस होते हैं, अगर न्यूक्लिएज ना प्रोवाइड कराया गया, एंटी न्यूक्लिएज में रखा गया उसको, तो डीएनए आपका डीनेचुरेशन नहीं करता इतनी जल्दी से। बट यहाँ पर आरएनए क्या है, आरएनए एकदम से जो है रिएक्शन कर लेता है। तो सबसे पहले एक सवाल भी उठता है कि आपका डीएनए पहले आया या फिर आरएनए पहले आया। सवाल ये उठता है कि लाइफ जो है वो आरएनए से स्टार्ट हुई या फिर डीएनए से स्टार्ट हुई। तो ये कुछ ऐसी ही कहानी है कि जिस प्रकार से कि अंडा पहले आया या फिर मुर्गी पहले आई। बट साइंटिस्ट बोलते हैं, साइंटिस्टों ने दिमाग लगाया, कुछ एक्सपेरिमेंट किए, उन्होंने बोला कि जो हमारी ज़िंदगी है, लाइफ है, वो आरएनए बेस है, ठीक है ना। हमारी जो लाइफ है वो आरएनए से स्टार्ट हुई है, डीएनए बाद में बना, ठीक है, डीएनए हमारा बाद में बना, क्योंकि आरएनए ही बाद में हमारा डीऑक्सी, डीऑक्सी मैंने बताया था ना कि अगर ऑक्सीजन आपका एब्सेंट है तो उसको बोलेंगे डीऑक्सी, यानी कि आरएनए के डीऑक्सीकरण से ही, डीऑक्सी, डीऑक्सीजेशन से ही आपका डीएनए बना है, ठीक है ना। तो इतनी बात याद रख लेना, जब हम इवोल्यूशन पढ़ेंगे तब इस आरएनए का हम जिक्र वहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है ना, यानी कि इवोल्यूशन के कंटेंट में। बट आरएनए और डीएनए को हम कंप्लीटली पढ़ेंगे आपका यूनिट नंबर थर्ड में मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में, ठीक है ना। तो वहाँ पर हम डिटेल में देखेंगे। अभी आपको केवल इतना पता लगा कि यहाँ पर क्यों स्टेबल है डीएनए, ठीक है ना। तो दो बात हो गई, एक बात तो ये थायमीन की और दूसरी बात ये आपकी जो है ओ एच ग्रुप की, ठीक है ना, क्योंकि आरएनए पे ओ एच ग्रुप प्रेजेंट होता है। एक और बात होती है जिसकी वजह से ये डीएनए जो है मोर फेवरेबल होता है। तो चलिए वो मैं आप पे छोड़ देता हूँ, आप मुझे गूगल करके बताना कि डीएनए क्यों मोर स्टेबल है कंपेयर टू आरएनए, ठीक है ना। वो बात मैं आप पे छोड़ रहा हूँ क्योंकि कुछ बात आपको भी पता होनी चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं अब दोबारा से, मतलब इस स्लाइड से देख लेते हैं कि इस स्लाइड पर हमें क्या पढ़ना था। तो देखो यहाँ पर ये आई होप आपको पिरामिडीन याद हो गए होंगे अब, क्योंकि कल मैंने बता दिया था कि पिरामिडीन क्या है और कल ही मैंने आपको जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा दी थी, ठीक है ना। प्यूरिन भी इसी प्रकार से आपका याद हो गए होंगे और ग्रुप पता होगा आपको कि एग्जैक्ट कौन सा ग्रुप कहाँ पर पाया जाता है। अगर नहीं पता तो ज़रूर देख लो, ज़रूर इसको याद कर लो, क्योंकि सीएसआईआर में यही पूछा जाता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं हम हाइड्रोजन पेयर की। जब हम हाइड्रोजन पेयर की बात करेंगे तो याद रखना ए से जो है हमेशा टी पेयर करेगा, ए से टी पेयर करेगा और सी से आपका जी पेयर करने वाला है, सी से जी पेयर करने वाला है, ठीक है ना। तो पेयरिंग प्यूरिन टू पिरामिडीन होगी, प्यूरिन प्यूरिन पेयरिंग कभी नहीं हो सकती, पिरामिडीन पिरामिडीन पेयरिंग कभी नहीं हो सकती। इसलिए जो आपकी जो मतलब कहने का ये है कि जो आपकी पेयरिंग होगी वो आपकी प्यूरिन टू पिरामिडीन ही हो सकती है। तो यहाँ पर ए जो है, ए है आपका प्यूरिन एंड आपका टी है पिरामिडीन, ठीक है ना। टी क्या है, पिरामिडीन। तो यहाँ पर पेयरिंग होगी और यहाँ पर डबल बॉन्ड की पेयरिंग होगी, यानी कि ए और टी के बीच में डबल बॉन्ड होंगे, ठीक है।
आगे वैसे हम Chargaffe rule देखने वाले हैं, वहाँ पर हम पेयरिंग के बारे में ही समझने वाले हैं और वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के न्यूमेरिकल मैं आपको बताने वाला हूँ। और जी और सी यानी कि आपका साइटोसिन एंड ग्वानिन के बीच में ट्रिपल हाइड्रोजन यानी कि तीन हाइड्रोजन की पेयरिंग होने वाली है, ठीक है ना। यहाँ पर जो साइटोसिन है वो पिरामिडीन है और जी जो है आपका प्यूरिन है, तो आपको इतनी बात याद पता होनी चाहिए, ठीक है। इसको वैसे हम आगे देखने वाले हैं। यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो कि दो बॉन्ड, दो हाइड्रोजन बॉन्ड कहाँ पर बनना है और तीन हाइड्रोजन बॉन्ड कहाँ पर बनना है। यहाँ पर एक्चुअली इन्होंने तीन ही हाइड्रोजन बॉन्ड दिखा रखे हैं सब में, जो कि आपका सही नहीं है, जो कि आपका सही नहीं है, क्योंकि ए टी के बीच में दो डबल बॉन्ड होते हैं हाइड्रोजन और सी जी के बीच में आपके तीन बॉन्ड होते हैं। तो आपको इतनी बात याद रखनी है। अब मैं यहाँ पर पेयरिंग की क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि देखो आपको अब ये तो पता चल गया कि ए से टी बाइंड करेगा और सी से जी बाइंड करेगा हमेशा, ए से टी बाइंड करेगा और सी से जी बाइंड करेगा हमेशा। बट इनके अंदर जो नाइट्रोजनस बेस है, जो कार्बन है, उनका नंबर कौन कौन सा नंबर पेयरिंग करेगा आपस में, ये आपको पता होना चाहिए। और CSIR में यही पूछा जाता है कि जो पेयरिंग हो रही है कार्बन के कौन कौन से नंबर के बीच में हो रही है, कार्बन के कौन से नंबर के बीच में हो रही है, नाइट्रोजन के कौन से नंबर के बीच में हो रही है, या फिर आपका जो है कार्बन के कौन से नंबर के बीच में पेयरिंग हो रही है। तो आपको इतनी बात पता होनी चाहिए। तो देखो सबसे पहले तो आपको हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन बॉन्ड का, हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है, कैसा होता है और कहाँ पर बनता है। तो केमिकल बॉन्डिंग में हाइड्रोजन बॉन्ड को मैंने बहुत ही अच्छे से पढ़ा रखा है कि हाइड्रोजन बॉन्ड जो है डिपेंड करता है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी पे, ठीक है ना। हाइड्रोजन बॉन्ड डिपेंड करता है इलेक्ट्रोनिगेटिविटी में। दो एटम की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी में जितना ज़्यादा अंतर हाइड्रोजन बॉन्ड उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनता है। ये बात मैंने आपको केमिकल बॉन्डिंग में बता रखा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं वहाँ उस चीज़ के लिए नहीं चलूँगा। तो यहाँ पर मैं आपको डायरेक्ट अब बताने वाला हूँ कि किन किन ग्रुप, मतलब किन किन आपके ग्रुप के बीच में जो कार्बन नंबर है वहाँ पर आपकी जो है हाइड्रोजन बॉन्ड की हाइड्रोजन बॉन्ड बनने वाला है। तो देखो हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पर जो मेनली बनेगा वो बनेगा आपका N और H के बीच में, ठीक है ना, N और H के बीच में, ऑक्सीजन हाइड्रोजन एंड नाइट्रोजन के बीच में, ठीक है ना। तो पहला और तीसरा, पहला और तीसरा नाइट्रोजन टू नाइट्रोजन के बीच में बन रहा है। और जो जो छठा छठवें नंबर का है यहाँ पर, और यहाँ पर जो है दूसरे नंबर का है वो बनना है आपका नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में। यहाँ पर आपको नंबर याद रखने पड़ेंगे, और अगर चाहे इतना भी याद ना रखो कि यहाँ पर किस ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन का नंबर क्या है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि देखो दूसरा यहाँ पर जो ये एक बेसिक है, ये आपका एक नाइट्रोजनस बेस है, ठीक है ना, ये नाइट्रोजनस बेस, ये नाइट्रोजनस बेस, ये आपका ग्वाइनिन है, ग्वाइनिन रिएक्शन करेगा आपका साइटोसिन से, ठीक है ना। ग्वाइनिन कैसा आपका प्यूरिन है और जो आपका साइटोसिन है वो कैसा है, पिरामिडीन है, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पर जो है दूसरे नंबर का कार्बन दूसरे नंबर से ही बॉन्ड कर रहा है, ठीक है ना, दूसरे नंबर का कार्बन दूसरे नंबर से ही बॉन्ड कर रहा है। अब यहाँ पर पहले नंबर का जो है कार्बन है वो कहाँ पर बॉन्ड करेगा, तीसरे नंबर पे। सिक्स नंबर का कहाँ पर करेगा, नंबर फोर पे। तो मैंने आपको एक इसका मतलब सूत्र भी बताया था, निमोनिक्स बताया था कि आप याद रख लेना दो सौ सोलह, दो सौ सोलह आपका किससे बॉन्ड करेगा, टू टू थ्री फोर, ठीक है ना, दो सौ सोलह बॉन्ड करेगा टू थ्री फोर, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो टू टू तो आप याद रख सकते हो कि टू टू से मिल रहा है, वन थ्री से मिलेगा, वन थ्री से मिलेगा एंड सिक्स आपका फोर से मिल रहा है, ठीक है। तो आप इस बात को याद रख लेना। और इस बॉन्डिंग को, इस प्रकार की बॉन्डिंग को हम वॉटसन एंड क्रिक पेयरिंग के नाम से भी जानते हैं, Watson and Crick hydrogen pairing के नाम से भी इस बॉन्डिंग को हम जानते हैं। सेम आपका क्या होने वाला है, ए और टी के बीच बॉन्ड बनने वाला है, बट ए और टी के बीच दो ही हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं, जबकि सी और जी के बीच में मैंने आपको बताया था कि तीन हाइड्रोजन बॉन्ड बनते हैं। सी और जी के बीच कितने बॉन्ड बनेंगे, यहाँ पर तीन बॉन्ड बनेंगे। ए और टी के बीच यहाँ पर कितने बॉन्ड बनेंगे, दो बॉन्ड बनेंगे। तो इनकी पोजीशन याद रख लेना, सेम पोजीशन है, वन थ्री से मिलेगा और सिक्स आपका जो है फोर से मिलेगा, ठीक है ना, वन थ्री से मिलेगा, सिक्स आपका जो है फोर से मिलने वाला है। यहाँ पर टू टू की पेयरिंग नहीं होती क्योंकि ए और टी के बीच में आपका क्या होने वाला है, यहाँ पर आपका जो है दो ही बॉन्ड बनने वाले हैं, दो बॉन्ड का ही फॉर्मेशन होने वाला है। ऐसा क्यों होता है, तो देखो भाई ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जो है केवल और केवल कार्बन ग्रुप ही होता है, यहाँ पर केवल और केवल कार्बन ग्रुप ही होता है, कोई अमीनो ग्रुप नहीं पाया जाता, जबकि यहाँ पर आपका एक amino group N H two group पाया जाता है, बट यहाँ पर केवल कार्बन ग्रुप पाया जा रहा है और यहाँ पर ये जो है अब हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर सकते, ठीक है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड का फॉर्मेशन नहीं कर सकते। तो आपको इस बात को याद रखना है, कोड याद रखना दो सौ सोलह बटे दो सौ चौंतीस, दो सौ सोलह बटे दो सौ चौंतीस जो हाइड्रोजन की पेयरिंग है। ए टी के बीच हमारे दो बॉन्ड बनने थे और जी सी के बीच हमारे कितने बॉन्ड बनने हैं, जी सी के बीच हमारे तीन बॉन्ड बन रहे हैं, ठीक है।
तो देखो जो हमने पीछे पढ़ी उसको बोलते हैं वॉटसन एंड क्रिक पेयरिंग, जो कि आपकी 99%, याद रखना कितनी 99% एनिमल के जो जेनेटिक मटेरियल होता है, जो डीएनए होता है, उसमें पाई जाती है, जबकि 1% हमारी जो होगस्टीन होती है उसमें पाई जाती है। होगस्टीन जो आपकी पेयरिंग होती है बेसिकली जो टर्सरी डीएनए होते हैं, क्वार्टनरी डीएनए होते हैं, क्या होते हैं टर्सरी डीएनए, क्या होते हैं क्वार्टनरी डीएनए, तो हम अभी आगे बात करने वाले हैं। अभी तक आपने डबल हेलिक्स ही पढ़ा होगा, but tertiary DNA and quaternary DNA आपके होते हैं, ठीक है ना, तो हम उनको आगे देखने वाले हैं। तो याद रखना जो आपका होगस्टीन है, होगस्टीन है, ठीक है, होगस्टीन में आपका केवल वन परसेंट ही मिलता है। और इसका कोड याद रख लेना छिहत्तर चौंतीस, छिहत्तर चौंतीस, बस केवल यहाँ से वन गायब हुआ है, वन की जगह यहाँ पर सेवन आ गया है, ठीक है ना, वन की जगह क्या आ गया है, सेवन आ गया है। तो इतनी बात आप याद रख लेना कि छिहत्तर चौंतीस, छिहत्तर चौंतीस के बीच में आपकी पेयरिंग यहाँ पर हो रही है होगस्टीन में, ठीक है ना, होगस्टीन में आपकी छिहत्तर चौंतीस पे पेयरिंग हो रही है। इसके बाद अब देख लो क्या आपके डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप पाए जाते हैं न्यूक्लियोटाइड पे, ठीक है ना, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप पाए जाते हैं न्यूक्लियोटाइड पे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। तो देखो ये एक क्या है यहाँ पर, ये इसको बोलते हैं प्यूरिन, ये प्यूरिन की स्ट्रक्चर है, ये आपकी पिरामिडीन की स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। प्यूरिन में आपका ए हो सकता है या फिर जी हो सकता है, एडेनिन हो सकता है, ग्वानिन हो सकता है। जो आपका पिरामिडीन हो सकता, पिरामिडीन होता है उसमें साइटोसिन, थायमीन और यूरेसिल तीनों में से कुछ भी हो सकता है। कोड मैंने आपको बताया था इसका, जो पिरामिडीन होता है उसका कोड था कट, और जो आपका ये, अ, प्यूरिन होता है इसका कट था pure at gold, pure at gold. A से आपका एडिनोसिन और जी से आपका क्या होने वाला है, ग्वानिन होने वाला है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो अलग-अलग जो कार्बन होते हैं या फिर नाइट्रोजनस बेस होते हैं, इन पे जो है डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप पाए जाते हैं, ठीक है ना। इन पे क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं इस पिरामिडीन की। तो पिरामिडीन में जब हम चलेंगे, ये होता है आपका वन, ये होता है आपका टू, ये होता है आपका थ्री, ठीक है ना, ये फोर, ये फाइव एंड ये सिक्स, ठीक है ना, सिक्स नंबर का कार्बन। तो यहाँ पर देखो one four five six, one four five six, यहाँ पर आपका एस्पार्टेट पाया जा रहा है। क्या पाया जा रहा है, एस्पार्टेट अमाइनो एसिड पाया जा रहा है। और एस्पार्टेट को जो सिंगल लेटर कोड है उसको हम डी के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। ग्लूटामाइन, ग्लूटामाइन को हम क्यू के नाम से जानते हैं। और ग्लूटामाइन कहाँ पर पाया जा रहा है, तो तीसरे नंबर पर ग्लूटामाइन पाया जा रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड या फिर उसको हम वाई कार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं, तो ये कहाँ पर पाया जा रहा है, ये पाया जा रहा है आपका दूसरे नंबर पे, ये पाया जा रहा है दूसरे नंबर पे, ठीक है।
तो इस, इसे याद करने के लिए एक सीधा सा निमोनिक्स है, the question bank, the question bank, ठीक है ना। तो आप इसको याद रख लेना, आप अपनी तरफ से लिख लेना इसको। डी क्यू बी मतलब the question bank, the question bank कितने नंबर का, तो देखो डी के नीचे वन लिख दो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, three and two. The question bank एक सौ बत्तीस, द क्वेश्चन बैंक एक सौ बत्तीस, ठीक ना। तो इसका ये निमोनिक्स बन गया, यानी कि डी जो है अब यहाँ पर कौन कौन से हैं, वन वी है, फोर वी है, याद रख लेना ये वन फोर फाइव सिक्स, ठीक है ना। वन फोर फाइव सिक्स जो है वो आपके एस्पार्टेट, वहाँ पर एस्पार्टेट ग्रुप पाया जा रहा है, ठीक है ना। जबकि जो आपका क्यू होता है, ये जो क्यू है यानी कि आपका ग्लूटामाइन है, ये कहाँ पर पाया जा रहा है, थर्ड पोजीशन पे पाया जा रहा है। द क्वेश्चन बैंक यानी कि वाई कार्बोनेट यानी कि कार्बन डाई ऑक्साइड, ठीक है ना। तो ये कहाँ पर पाया जा रहा है, दूसरे कार्बन के पास में आपका पाया जा रहा है। तो इसको याद रख लेना, द क्वेश्चन बैंक कोड मैंने आपको बता दिया है, एक सौ बत्तीस याद रखने की कोशिश कर लेना, या फिर अगर आप इसको घटते हुए क्रम में याद रखो तो घटते हुए क्रम में भी याद रख सकते हो। जैसे कि इसको मान लेना फोर, इसको मान लेना थ्री, इसको मान लेना टू, और इस फोर के साथ ही जो बच गए हैं जितने भी आपके, चाहे वन हो, फाइव हो या फिर सिक्स हो, वे आने वाले हैं, ठीक है ना। द क्वेश्चन बैंक चार सौ बत्तीस कर लेना। अब बात एक ही है, घटता हुआ क्रम रख लिया हमने। क्यू के पास एक होगा, बी के पास भी एक होगा। Q for aspartate, sorry D for aspartate, Q for आपका ग्लूटामाइन एंड वी फोर आपका वाई कार्बोनेट, ठीक है ना। तो इतनी बात समझ में आ गई, अभी आपकी पिरामिडीन याद होने चाहिए, ठीक है ना। अब चलते हैं हम प्यूरिन के ऊपर। तो प्यू-, प्यूरिन में भी हमारा सेम है, प्यूरिन में भी हमारा सेम है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये यहाँ से स्टार्ट करेंगे वन टू थ्री फोर एंड ये वाली साइकिल आपकी फाइव, ठीक है ना, ये आपकी सिक्स सिक्स सेवन एट एट हो गया नाइन, ठीक है ना। तो ये आपके इसमें नाइन ग्रुप पाए जा रहे हैं, ये नाइन ग्रुप पाए जा रहे हैं। अब देखो क्या चीज़ कहाँ कहाँ पर पाई जा रही है। तो पहले पे पाया जा रहा है आपका एस्पार्टेट, एस्पार्टेट मतलब डी पाया जा रहा है। दूसरे पे पाया जा रहा है फॉर्मेट, फॉर्मेट, ठीक है ना। और तीसरे पे आपका पाया जा रहा है, तीसरे और नवे, तीसरे और नवे पे आपका एमाइड यानी कि एन ग्रुप पाया जा रहा है, यानी कि ग्लूटामाइन पाया जा रहा है, यानी कि इसको क्यू बोल देते हैं, ठीक है ना। तो तीसरे और नब्बे पे आपका क्यू पाया जा रहा है, जबकि यहाँ पर आठवें पे और दूसरे पे, यहाँ पर आठवां और दूसरे पे फॉर्मेट पाया जा रहा है, दूसरा कार्बन और आपका आठवें कार्बन पे फॉर्मेट पाया जा रहा है, जबकि आपका सातवां जो है नंबर सात पे आपका ग्लाइसिन पाया जा रहा है। नंबर सात पे क्या पाया जा रहा है आपका ग्लाइसिन पाया जा रहा है।
तो आपको इतनी बात याद रखनी है। तो अब इसके लिए क्या निमोनिक्स है, इसके लिए निमोनिक्स है ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन फेसबुक गली में है। ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन फेसबुक गली में होगा, ऐसे भी कर सकते। तो यहाँ पर देखो किस प्रकार से हम इसको, इस कोड को रख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया group discussion question Facebook, Facebook पर होगा, चाहे तो इतना भी कर दो, ये आपका फालतू लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये आपका फालतू लिखा हुआ है। तो आपका काम का यही था कि ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन जो है फेसबुक पर है, ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन जो है फेसबुक पर, आप इतना भी याद रख सकते हो। जी फोर आपका जाता है glycine, G four glycine, glycine यहाँ पर देखो कलर देखो, यहाँ पर कलर जब आप देखोगे तो ये, ये एन है, ये सी है और सी है, पाँच सात चार, यानी कि यहाँ पर क्या बनेगा five five seven and four, five seven four बनने वाला है, ठीक है ना, यानी कि इतना हो गया ये आपका ग्लाइसिन। डिस्कशन यानी कि एस्पार्टेट डी, यहाँ पर केवल वन है, यहाँ पर केवल वन है, ये बात याद रख लेना। क्वेश्चन क्यू फोर आपका ग्लूटामाइन आपका कहाँ पर है, थ्री और नाइन पर, थ्री एंड आपका नाइन पर, थ्री एंड ये हो गया आपका नाइन, ठीक है, थ्री और नाइन। फेसबुक यानी कि फॉर्मेट, फॉर्मेट आपका कहाँ कहाँ पर बनना है, तो एक फॉर्मेट ये बनना है, एक फॉर्मेट ये बनना है, यानी कि दो और आठ पर, दो एंड आठ पर ये आपका बन रहा है, ठीक है ना। इसके बाद V, V for bicarbonate, V for bicarbonate और कार्बन डाइऑक्साइड आपको एक जगह ये चमक रही, बस मुझे तो एक ही जगह चमक रही है, सॉरी, कार्बन डाइऑक्साइड, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं बड़े आराम से सिक्स, ठीक है ना, यहाँ पर हम लिख सकते हैं सिक्स, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। तो अब देखो आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हो कि ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन फेसबुक पर है, यानी कि यहाँ पर आप कर सकते हो फाइव। देखो अब आप अब, अब आपको जो भी नंबर याद रखना हो वो नंबर याद रख सकते हो। यहाँ पर मैं आपको कोई स्पेसिफिक नंबर नहीं देने वाला हूँ, बट यहाँ पर देखो इस इन दोनों में से एक नंबर ले लेना कि थ्री और नाइन, थ्री और नाइन में से एक नंबर ले लेना कोई सा भी, टू एंड एट में से कोई सा भी एक नंबर ले लेना, और ये याद रख लेना कि जो है ये आपका कोई सा भी मतलब नंबर ले सकते हैं। चार पाँच सात में से कोई सा एक नंबर ले लेना और इसको कर देना। चलो मैं ही आपके लिए नंबर ले लेता हूँ। यहाँ पर ले लेना ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन, क्वेश्चन के लिए ले लेना पाँच सौ तेरह, क्या ले लेना पाँच सौ तेरह, यानी कि फाइव वन थ्री ले लेना और थ्री के साथ नाइन याद रख लेना, फाइव के साथ फोर सेवन याद रख लेना। G for glycine, D for aspartate, Q for आपका ग्लूटामाइन, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत अच्छी बात है। फेसबुक, फेसबुक बुक मतलब एफ फोर फॉर्मेट, फॉर्मेट को का दो ले लेना और बी का बी मतलब वाई कार्बोनेट का आप सिक्स ले लेना, यानी कि छब्बीस, ठीक है ना। तो ग्रुप डिस्कशन क्वेश्चन जो है आप पाँच सौ तेरह छब्बीस, पाँच सौ तेरह छब्बीस आप इस प्रकार से याद रख सकते हो। यानी कि यहाँ पर अगर मैं फाइव कर दूँ, फाइव पाँच सौ कितना बताया था मैंने आपको, पाँच सौ तेरह था आई थिंक, ये पाँच सौ तेरह। फेसबुक पे कौन से नंबर पे था आपका, ट्वेंटी सिक्स नंबर पे था, ठीक है ना, ट्वेंटी सिक्स नंबर पे था। तो आप ये कोड भी याद रख सकते हो, इक्यावन तीन सौ छब्बीस कर लो या फिर इक्यावन बत्तीस छः कर लो, जिस प्रकार से आप इसको याद रखना चाहो तो याद रख, रख सकते हो, हिंदी इंग्लिश जिसमें भी आप चाहो उसमें, ठीक है ना, याद रख लेना। बट पाँच के साथ आपका सात भी आ रहा है और चार भी आ रहा है, पाँच के साथ सात और चार दोनों आ रहा है, तीन के साथ आपका नौ आएगा, दो के साथ आपका आठ आएगा और सिक्स अकेला है। तो इतनी बात आपको पता लग गई होगी और अब आपको ये भी आ गया होगा, नहीं आया तो इसको दोबारा देख लो, इंपॉर्टेंट है गाइज। पूछते हैं सी एस आई आर में, वो कहते हैं ना डेप्थ में पूछते हैं, तो वो डेप्थ यही है, यहीं से पूछते हैं, बट इससे ज़्यादा डेप्थ में भी नहीं पूछते, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अब हम देख लेते हैं Chargafffe rule. Chargafffe rule क्या बताता है हमें कि जो आपका प्यूरिन है वो हमेशा पिरामिडिन, पहले मेरी बात सुनो, ठीक ना, ये मैंने ही लिखा हुआ है। तो जो आपका प्यूरिन है वो पिरामिडिन से मिलेगा, जो प्यूरिन है वो पिरामिडिन से ही हमेशा बाइंड करेगा, और उसमें भी जो ए है वो टी से मिलेगा, जो जी है वो सी से मिलेगा। प्यूरिन टू प्यूरिन कभी बाइंड नहीं कर सकता, पिरामिडीन टू पिरामिडीन कभी बाइंड नहीं कर सकता। यानी कि अगर एक ही रिएक्शन हम सी से करवाएं या फिर हम टी से करवाएं, सॉरी अगर हम एक ही रिएक्शन जी से करवाएं तो ए जी के बीच में कभी भी बाइंडिंग नहीं हो सकती। क्या कहना चाह रहा हूँ वो समझो पहले, ठीक है ना। चारगाफ ने क्या काम क्या कहा कि चारगाफ ने ऐसे ही रूल, देखो जो चारगाफ ने रूल दिया ना, रूल वैसे नहीं बनते, रूल वैसे नहीं बनते, वैसे ही बन जाती है आपकी हाइपोथेसिस। रूल बनाने के लिए कम से कम आपको ढेर सारे एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं, उनका करेक्ट डाटा एनालिसिस करना पड़ता है, फिर उसको आके ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट जो हैं वे देखते हैं कि ये रूल अप्लाई हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। तो रूल बनाने के लिए काफ़ी कुछ आपको जोड़ तोड़ करने पड़ते हैं, बट हाइपोथेसिस एक सी बन जाती है। तो जो, जो आपके चारगाफ ने एक्सपेरिमेंट किए थे वो इन सब में किए थे। यानी कि पहला एक्सपेरिमेंट इन्होंने क्या किया कि डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज ले ली, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज का जेनेटिक मटेरियल निकाला, फिर उनकी यूवी एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, यानी कि एक टेक्निक होती है यूवी एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा, यहाँ से क्या काम किया, जो जेनेटिक मटेरियल था वो उसको अलग कर लिया, और जेनेटिक मटेरियल से अलग करने के बाद यहाँ पर देखा, देखो बॉन्डिंग टाइप का चमक रहा होगा आपको, ठीक है ना, ये बॉन्डिंग, ये बॉन्डिंग, ये बॉन्डिंग, ये बॉन्डिंग। तो इन्होंने तब आइडिया निकाला कि हाँ ए से टी ज्वाइंट होगा और आपका जी से सी, सी जो है बाइंड होगा। तो एक एक्सपेरिमेंट ये कहा करा इन्होंने डिफरेंट डिफरेंट, यानी कि ई कोलाई भी लिया, डिप्लोकोकस बैक्टीरिया होता है, ईस्ट आपके यूकैरियोटिक होते हैं, माउस एंड मैन, ये सब लिए।
इसके बाद माउस के अंदर जो मैन था, मैन के अंदर ही डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनल लिए, ठीक है ना। जैसे कि इन्होंने क्या काम किया कि मस्तिष्क ले लिया, लीवर ले लिया, स्पर्म ले लिया, लंग्स ले लिए। तो इन सब में से सेल को करा, सेल को सेपरेट करा, सेल को सेपरेट करने के बाद जेनेटिक मटेरियल को सेपरेट करने के बाद यूवी एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रा सा देखा, तब जा कर के इन्होंने रूल दिया, ठीक है ना। तो रूल वैसे ही नहीं बनते। तो जो Chargafffe rule है, Chargafffe rule हमेशा कहता है कि देखो भाई, अगर आपका प्यूरीन है, अगर आपका जो है प्यूरीन है तो वो हमेशा किससे बाइंड करेगा, वो हमेशा बॉन्ड बनाएगा आपका पिरामिडीन से। वो किससे बॉन्ड बनाएगा आपका, पिरामिडीन से बॉन्ड बनाएगा, ठीक है ना। ऐसा कुछ नहीं है कि आपका प्यूरीन टू प्यूरीन हमेशा बॉन्ड, मतलब प्यूरीन टू प्यूरीन के बीच में बॉन्ड बन जाए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला, ठीक है ना। यानी कि देखो, अगर थोड़ा सा आप इंतज़ार कर सकते हो तो मैं यहाँ पर पूरा लिखने की कोशिश करता हूँ। प्यू प्यू चलो प्यूर लिख देता हूँ इसको, एंड इसकी बॉन्डिंग आपकी अगर पी यू आर दोबारा से इससे करा दूँ तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है, यानी कि प्यूरीन टू प्यूरीन कभी भी बाइंडिंग नहीं हो सकती। इसी प्रकार से जो आपका पिरामिडीन है, पिरामिडीन से पिरामिडीन की बाइंडिंग कभी भी नहीं हो सकती है, यानी कि ये भी पॉसिबल नहीं है। पॉसिबिलिटी कब है, जब आपका एक प्यूरीन बेस हो और एक आपका पिरामिडीन हो। प्यूरीन आपका क्या हो सकता है, प्यूरीन आपका ए हो सकता है या फिर जी हो सकता है, ठीक है ना, ए हो सकता है या फिर जी हो सकता है। और जो आपका पिरामिडीन होते हैं वो आपका या तो टी हो, टी हो या फिर यू हो, टी हो या फिर यू हो या फिर आपका सी हो, ठीक है ना। तो देखो ए जो होगा, ए डबल, यहाँ पर डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से जो है पेयरिंग करेगा, या तो टी से कर ले, अगर डीएनए है तो टी से कर लेगा और आरएनए है तो यू से कर लेगा, बट डबल बॉन्ड यहाँ पर लगने वाला है। क्या लगने वाला है, डबल बॉन्ड लगने वाला है। और जी जो है हमेशा सी से ही हाइड्रोजन बॉन्ड की पेयरिंग करता है। और यहाँ पर बॉन्ड कितने होते हैं, तीन बॉन्ड पाए जाते हैं आपके, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं कि जो आपका डीएनए कंटेंट होता है, जो न्यूक्लियोटाइड कंटेंट होता है, उसमें आपका 50%, याद रख लेना 50% आपका क्या होने वाला है, 50% प्यूरिन होने वाला है और 50% ही आपका पिरामिडीन होने वाला है, ठीक है ना। 50% प्यूरिन एंड 50% आपका पिरामिडीन होने वाला है। इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है। अब देखो यहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी नहीं है, यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि भाई ए जी से बाइंड कर ले, तो ए जी से कभी भी बाइंड नहीं कर सकता, ठीक है ना। ये बात गलत है, ये बात गलत है। तो अब देखो, चलो पहले मैं आपको परसेंटेज से ही समझा देता हूँ। परसेंटेज यानी कि ए जी जो होगा, यानी कि ए और जी जो होगा वो बराबर होगा किसके, हमेशा टी यू सी के, टी यू सी के बराबर होगा। यहाँ पर एक ही लिया जाएगा, अगर आर एन ए है तो यू लिया जाएगा और आपका अगर डी एन ए है तो यहाँ पर टी लिया जाएगा, ठीक है ना। यानी कि ए जी बराबर है टी यू सी के। तो हम कह सकते हैं कि भाई चलो इट्स ओके, हमने ये पढ़ा है कि प्यूरिन आपका पिरामिडिन के बराबर है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। बट अगर हम कहें कि ए, ए टी जो है, ए टी जो है बराबर हो आपका जी एंड सी के, जी एंड सी के, तो ये कभी भी पॉसिबल नहीं होता, ये कभी भी आपका पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ए क्या है, प्यूरिन है, टी क्या है, पिरामिडिन है। तो प्यूरिन पिरामिडिन ये कभी भी आपके मतलब बराबर नहीं होते। ए, ए टी जी सी के बराबर नहीं हो सकता और जी सी ए टी के बराबर नहीं होता। तो इसलिए आपको देखने को मिलता है कि कहीं पर जी सी का कंटेंट ज़्यादा मिलता है, कहीं पर ए टी का कंटेंट ज़्यादा मिलता है। ये एग्जैक्टली फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यानी कि इनकी कंपेयरिंग नहीं की जा सकती। हम कह सकते हैं केवल प्यूरिन और पिरामिडिन ही आपका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट पाए जाते हैं, ए टी और जी सी आपका फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नहीं पाए जाते, ठीक है ना। तो यही आपका Chargaffe rule में बताया गया है। तो इतनी बात समझ में आ गई तो बहुत ही अच्छी बात है। अब देखो आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, थोड़े से क्वेश्चन करवा देता हूँ कि मान लो कहीं पर अगर मैं कहूँ कि आपका जो एडेनिन है, अगर मैं एडेनिन को ट्वेंटी परसेंट दे दूँ, ठीक है ना, एडेनिन को कह दूँ ट्वेंटी परसेंट है, तो मुझे बताओ भाई साहब थायमीन कितना पाया जाएगा, थायमीन यहाँ पर कितना पाया जाएगा। तो आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है ना, आपके लिए ये क्वेश्चन है। तो इसको किस प्रकार से सॉल्व करेंगे, चलो पहला क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा देता हूँ। देखो भाई हमारा ए जो है ट्वेंटी परसेंट है, ए ट्वेंटी परसेंट है, तो हमें पता है जी जो होगा, अगर ए जी को मिलाया जाए तो वो फिफ्टी परसेंट होता है, यानी कि अगर ये ट्वेंटी है तो जो हमारा जी होगा वो भी तो इसकी बराबर होगा, यानी कि वो भी हमारा ट्वेंटी परसेंट होने वाला है, वो भी हमारा कितना होने वाला है, ट्वेंटी परसेंट होने वाला है। तो ट्वेंटी परसेंट ये और ट्वेंटी परसेंट ये मिलकर के कितना बना लिया इन्होंने, चालीस परसेंट। इन्होंने मिलकर के कितना बना लिया, चालीस परसेंट। और होता कितना है टोटल, सौ परसेंट। तो सौ परसेंट में से हमारा चालीस परसेंट ये आ गया है, तो मुझे बताओ कितना बचा, साठ परसेंट। यानी कि इस साठ परसेंट में अब हमारा क्या क्या आने वाला है, इसमें हमारा टी आने वाला है और आपका सी आने वाला है, टी आने वाला है और सी आने वाला है। टी कितना बनेगा, थर्टी परसेंट बनने वाला है, एंड सी कितना बनेगा, सी भी हमारा थर्टी परसेंट बनने वाला है, ठीक है ना, सी भी हमारा थर्टी परसेंट बनने वाला है। तो अब हम कह सकते हैं कि हमारा जो टी है वो कितना है, थर्टी परसेंट, वो टी कितना है, थर्टी परसेंट। तो ये इसका आंसर निकल के आ जाता है, ठीक है ना।
तो क्वेश्चन नंबर वन ये रहा, ठीक है। अगर मैं यहीं पर आपको दूसरा क्वेश्चन दे दूं, दूसरा क्वेश्चन किस प्रकार का कि मैं क्या दूं आपका जो है ए जो है, चलो ए ना लेकर के अब मैं दूसरा कुछ ले लेता हूँ। जो आपका सी है, सी है वो आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट है, कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो चलो मुझे बताओ ए कितना होगा, ठीक है ना, ए कितना होने वाला है, ठीक है, परसेंटेज कितना होने वाला है ए का। तो देखते हैं इसको, देखो, ठीक है ना, कि देखो सी जो है सी ट्वेंटी फाइव परसेंट है और सी के बराबर कौन है आपका टी है, तो टी भी कितना होने वाला आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है ना, टी भी कितना होने वाला twenty five percent, twenty five twenty five कितना हो गया आपका फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट हो गया। अब ए और जी भी आपका फिफ्टी परसेंट होने वाला है, तो यानी कि ए और जी ये भी आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट में जाएगा और ये भी आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट में ही जाएगा। यानी कि अब हम बिना किसी मतलब कुछ छुए बिना भी कह सकते हैं कि जो हमारा एडन एडिनोसिन है वो हमारा कितना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट ही आने वाला है, ठीक है ना, ट्वेंटी फाइव परसेंट ही आने वाला है। चलो मैं आपको एक क्वेश्चन दे देता हूँ, वो आपको घर से करके लाना है कि मान लो मैंने दे दिया आपको एक डीएनए है, ठीक है ना, मैंने मैं यहाँ पर डीएनए के लिए दे रहा हूँ, एक डीएनए है जिसका टोटल जिसका टोटल जो मोलिकुलर वेट है वो मैं दे देता हूँ आपको हंड्रेड, ठीक है ना, हंड्रेड दे दिया मैंने यहाँ पर हंड्रेड। अब मुझे बताओ अगर इसमें आपका ए जो है, अगर ए है वो है सेवेंटी परसेंट, ए कितना है सेवेंटी परसेंट है, तो मुझे यहाँ पर आप जी सी का कंटेंट बताओ, ठीक है ना, सी यहाँ पर कितने परसेंट होने वाला है। और इस क्वेश्चन का मुझे आंसर चाहिए ही चाहिए। सत्रह दूनी चौंतीस, सौ में से चौंतीस गए तो यहाँ पर आप खुद निकाल सकते हो, मतलब बिना कॉपी किताब की आप इसको सॉल्व कर सकते हो। और अभी कमेंट में पहले लिखो, आगे वीडियो तभी देखना अगर इसका आंसर आपको आया है तो, ठीक है ना। चलिए इतनी बात समझ में आ गई, चार गा Chargafffe rule जो आप अब आपकी समझ में आ गया। क्या लिखा हुआ है, the amount of adenine equal to the amount of thymine, यानी कि ए टी के बराबर होगा the amount of guanine equal to the amount of cytosine, the amount of purine the amount of pyrimidine के बराबर होगी, रूल नंबर वन, ठीक है ना। यानी कि यहाँ पर इक्वलाइजेशन का रूल दिया रूल नंबर वन में। रूल नंबर दो में क्या कहा गया कि the amount of A plus T, जो ए प्लस टी है वो not equal to amount of G plus C, यानी कि जी प्लस सी के कभी भी इक्वल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर एक ये प्यूरिन है, ये पिरामिडिन है, प्यूरिन पिरामिडिन, प्यूरिन पिरामिडिन कभी भी इक्वल नहीं होते। अगर यहाँ पर ए जी और ये बराबर होते, बट यहाँ पर जो है ये बराबर नहीं होने वाले, तो आप इस बात को भी याद रखना। This ratio varies among different of organism, यानी कि अगर आप डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में जाओगे तो वहाँ पर आपको जीसी का जो लेवल है वो ज़्यादा मिलेगा, कहीं आपको कम मिलेगा, ठीक है ना। तो जीसी का कंटेंट आपका अलग-अलग हो सकता है।
इसके बाद but same in different tissue of the organism, but अगर आप किसी एक ऑर्गेनिज्म में जाओगे तो जो सेल्स होती है, सेल के अंदर आपको सेम टाइप का जी प्लस सी कंटेंट मिलने वाला है, ठीक है ना, जी प्लस सी कंटेंट मिलने वाला है। ये बताया था आपका Chargafffe rule के द्वारा। तो आई होप Chargafffe rule अब आपको आया होगा, ठीक है ना, अगर आया तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए अब बढ़ लेते हैं थोड़ा सा और आगे। अब देखते हैं Wallace rule. Wallace rule क्या बताता है, तो Wallace rule बेसिकली हमें बताता है कि भाई साहब अगर आपकी कोई से भी न्यूक्लियोटाइड चैन दे दी, यानी कि ए टी जी, मैं यहाँ पर इसको सही करके ही लिख देता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, A A T T G C T A A, ठीक है ना। तो अब अगर इसका टीएम पूछ ले, टीएम मतलब आपका ऐसा मेल्टिंग टेम्परेचर जहाँ जो कि हाफ रह जाए, ठीक है ना, टीएम मतलब हाफ मेल्टिंग टेम्परेचर। देखो ये बैलेंस, ये इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, तो जब हम पीसीआर पढ़ेंगे, पहले इसकी एप्लीकेशन समझ लो, जब हम पीसीआर पढ़ेंगे या फिर हम अदर जैसे कि कोई भी न्यूक्लियोटाइड का डी, डीनेचुरेशन करते हैं, तब हमें इस टीएम की ज़रूरत पड़ती है, तब हमें इस टीएम की ज़रूरत पड़ती है। और टीएम क्या बताता है कि कैलकुलेट करता है मेल्टिंग टेम्परेचर ऑफ डीएनए की। A rudimentary method of calculate the melting temperature of DNA is an equal also the Wallace rule, this equation is TM, यानी कि हाफ हमें वो बताता है, ऐसा टेम्परेचर बताता है जहां पर हमारा जो न्यूक्लियोटाइड है वो हाफ मेल्ट हो जाए, हाफ मेल्ट हो जाए, ठीक है ना। ये ज़रूरी होता है पीसीआर में। देखो कहने का मतलब क्या है कि देखो जैसे कि आपका ये डीएनए है, ये डीएनए है, ये पूरा आपका डीएनए है, ठीक है ना, ये आपका पूरा डीएनए है। तो अब इसको हम कितना टेम्परेचर दें, कितना टेम्परेचर दें कि ये आपका सिंगल न्यूक्लियोटाइड में आ जाए, यानी कि सिंगल पॉलीन्यूक्लियोटाइड में आ जाए। ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड बीच में बनने थे ये हाइड्रोजन बॉन्ड हट जाए। तो यहाँ पर अगर हम पूरा टेम्परेचर देंगे, यानी कि अगर हमने पूरा हंड्रेड डिग्री टेम्परेचर दे दिया तब तो ये डीएनए ही ख़त्म हो जाएगा। बट हमको अब ऐसा टेम्परेचर देना है, हाफ टेम्परेचर देना है, जिससे केवल और केवल ये हाइड्रोजन बॉन्ड ही हमारे टूट पाए। तो वो केमिकल के थ्रू भी हो सकता है, याद रख लेना, केमिकल के थ्रू भी हो सकता है, पीएच के थ्रू भी हो सकता है और टेम्परेचर के थ्रू भी हो सकता है। तो बैलेंस भाई साहब आए, बैलेंस ने कहा कि नहीं मैं बताऊंगा टेम्परेचर के अकॉर्डिंग, और टेम्परेचर में भी कैसा, हाफ टेम्परेचर, टीएम को हाफ टेम्परेचर के नाम से भी जाना जाता है। तो इन्होंने एक जो है अपना जो है फॉर्मूला दिया, इन्होंने कहा कि भाई देखो टीएम जो है बराबर प्लस के फोर जी सी, ठीक है ना, फोर। तो यहाँ पर देखो जो फॉर्मूला है टी एम बराबर two bracket A plus T plus G C plus T. अब यहाँ पर टू ए टी क्यों लिया, तो यहाँ पर कोई बोलेगा कि सर यहाँ पर जो है दो ही बॉन्ड थे इसलिए यहाँ पर टू लिया गया। सी और जी के बीच में तीन बॉन्ड थे, यानी कि ब्रेक बॉन्ड मतलब बॉन्ड को ब्रेक करना जो है वो कठिन था, इसलिए यहाँ पर चार ले लिया गया। तो हाँ काफ़ी हद तक ये बात सही है, ठीक है ना। अब मान लो हमें कोई सा भी न्यूक्लियोटाइड दे दिया, मान लो ये वाला न्यूक्लियोटाइड दे दिया और इसका हमसे टीएम पूछ लिया गया, ठीक है ना, इसका हमसे क्या पूछ लिया गया, टीएम पूछ लिया गया। तो हम सीधा सा ये फार्मूला लगाएंगे और टीएम निकाल लेंगे, क्योंकि देखो भाई साहब अगर टीएम नहीं निकालेंगे तो हम जो है पीसीआर में इसको रन नहीं करवा सकते, ठीक है ना। तो इसका हमें टीएम पता होना चाहिए, ठीक है। और आपको इतना ही पता होना चाहिए कि जो कि है आपका पीसीआर के लिए हम केवल 18 से लेकर के 25 न्यूक्लियोटाइड तक का ही यूज करते हैं। ऐसा क्यों, तो जब हम पीसीआर पढ़ेंगे तब उसमें बात करेंगे। पीसीआर मतलब पॉलीमर चैन रिएक्शन, ठीक है, पॉली पॉली पॉलीमर चैन रिएक्शन, तो तब वहाँ पर हम बात करने वाले हैं। तो अगर मैं इस न्यूक्लियोटाइड की आपसे मेल्टिंग पॉइंट पूछूं तो मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पर कितना होने वाला है, तो देखो क्या है टू, पहले इसका डायग्राम मतलब सूत्र यहीं पर लिख लेते हैं, टू ब्रैकेट कर लो, ए ए कितना है यहाँ पर, एक ए ये रहा, दूसरा ए ये रहा, ठीक है ना। तो दो ए मिल चुके हैं, ठीक है भैया, दो ए मिल रहे हैं हमारे पास, प्लस करो, टी कितना है, एक टी ये रहा, एक टी ये रहा, तो हमारे कितने टी मिल गए, दो टी मिल गए हैं। ब्रैकेट बंद करो, प्लस करो, फोर करो, एंड अब आपके यहाँ पर जी देखो, जी कितना है, एक ही जी है, यानी कि एक रखो, एक जी ये आ गया आपका, और सी सी कितना है, तो यहाँ पर प्लस वन, एक ही आपका क्या होने वाला है, सी होने वाला है, ठीक है ना। ब्रैकेट बंद कर लो। अब देखो अब इसको सोल्व करेंगे तो हम यहाँ पर टू इंटू टू इंटू आपका होने वाला है फोर प्लस के फोर इंटू फोर इंटू आपका क्या होने वाला है टू, ठीक है ना। तो अगर आपको बोर्ड मास पता होगा तो बहुत ही अच्छी बात है कि पहले प्लस सॉल्व करते हैं, माइनस सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, डिवाइड सॉल्व करते हैं, क्या करते हैं, अगर आपको पता है बोर्ड मास के बारे में तो बहुत अच्छी बात है। नहीं पता तो मैंने बोर्ड मास के लिए भी वीडियो बनाई थी स्टार्टिंग में, बट वो वीडियो भी मैंने आपकी अनपब्लिक करी हुई है, तो मैं उसको पब्लिक कर दूंगा उस वीडियो को, अगर आपको चाहिए होगी तो, ठीक है ना, चाहिए होगी तो पब्लिक कर दूंगा। बोर्ड मास की वीडियो है, उससे आपको आप कोई सी भी कैलकुलेशन, चाहे प्लस माइनस गुणा भाग जोड़ कुछ भी हो वो कर सकते हो, ठीक है ना, कोई कितनी लंबी रिएक्शन हो वो कर सकते हो। तो यहाँ पर इसको जब सिंपल सा सोल्व करेंगे तो आप मुझे बता देना अगर पब्लिक करनी होगी तो, ठीक है ना, बोर्ड मास की जो है आपकी जो एक क्लास है वो मैंने अभी तक अनपब्लिक करी हुई है, पहले अवेलेबल थी चैनल पर, पहले पब्लिक कर रखी थी, बट वो मैंने फ़िलहाल में प्राइवेट कर ली है, ठीक है। तो यहाँ पर जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आठ, आठ होने वाला है, ठीक है ना, प्लस के चार दूनी आठ, यहाँ पर आठ होने वाला है, और ये आ जाएगा अब आपका सोलह, ठीक है ना। ये कितना आने वाला है, सोलह। तो हम कह सकते हैं कि जो ये वाला न्यूक्लियोटाइड है इसका मेल्टिंग टेम्परेचर कितना है, सोलह, ठीक है ना। इसका मेल्टिंग टेम्परेचर कितना है, सोलह, यानी कि इसका टीएम बैठेगा अब आपका सोलह। तो ये था आपका Wallace rule. Wallace rule में आपको ये, ये जो आपका फॉर्मूला है ये फॉर्मूला याद रख लेना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारा नाइट्रोजनस बेस हो चुका है ऑलमोस्ट, ठीक है ना। हमने नाइट्रोजनस बेस के बारे में Wallace rule देखा, Chargaffe rule देखा, तो बहुत ही कुछ पढ़ चुके हैं हम Wallace rule के बारे में। अब देख लेते हैं शुगर, जिसको हम बी डी राइबोज भी बोलते हैं। तो मैंने आपको बताया बीटा क्यों बोलते हैं और इसको डी फॉर्म क्यों बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, तो याद रख लेना। यहाँ पर देखो जो आपका ओ एच है, अगर आर एन ए है तो आर एन ए में यहाँ पर टू पोजीशन पर ओ एच आने वाला है, और अगर डी एन ए है तो यहाँ पर जो है टू भी टू वे कार्बन पे क्या आने वाला है आपका, ओनली एच आने वाला है। आरएनए क्या होता है कि आरएनए में न्यूक्लियोफिलिक अटैक ज़्यादा होते हैं क्योंकि यहाँ पर ओ एच होता है, ठीक है ना। अब देखो क्यों स्टेबल ज़्यादा होता है, ये वो लिखा हुआ है। तो देखो भैया यहाँ पर जो है न्यूक्लियोफिलिक अटैक होगा, इसलिए ये अनस्टेबल है, ठीक है ना, पहली बात। दूसरी बात ससेप्टिबिलिटी टू न्यूक्लियेज, यानी कि न्यूक्लियेज अगर दिखा तो न्यूक्लियेज इस पर बहुत जल्दी से काम करने वाला है। न्यूक्लियेज क्या करता है, जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं उनको ब्रेक डाउन करता है, ठीक है ना। न्यूक्लियेज एक एंजाइम्स है। इसके बाद ये लेस स्टेबल होता है क्योंकि यहाँ पर देखो भाई ओ एच है, ओ एच प्रेजेंट है, यानी कि न्यूक्लियोफिलिक अटैक कर रहा है, मतलब कमज़ोर है। Easy to degradation, easy to degradation क्यों है, क्योंकि यहाँ पर न्यूक्लियेज बहुत जल्दी से काम कर जाएगा, इसलिए जो है आरएनए जो है इन्वायरमेंट में कभी भी प्रेजेंट नहीं हो सकता, क्योंकि आप जिधर देखो उधर आपके इन्वायरमेंट में न्यूक्लियेज फैले हुए हैं, ठीक है ना, न्यूक्लियेज फैले हुए हैं। मज़े की बात देखो कि आपके इन्वायरमेंट में न्यूक्लियेज है, यानी कि यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ ना, यहाँ पर न्यूक्लियेज है, यहाँ पर न्यूक्लियेज है, यहाँ पर न्यूक्लियेज है, मगर इस न्यूक्लियेज को आइसोलेट करने के लिए आपको खरबों रुपए लगाने पड़ते हैं। कितनी मज़े की बात है कि आपको न्यूक्लियेज को आइसोलेट करने के लिए खरबों रुपए लगाने पड़ते हैं, तब जा कर के ये न्यूक्लियेज आपका आइसोलेट होता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बात करेंगे हम। अब देख लेते हैं हम शुगर कायरलिटी। कायरलिटी क्या होती है, मैंने अमाइनो एसिड में बहुत अच्छे से बताया था कि ऐसा कंपाउंड जिसमें चारों जो ग्रुप हो वो डिफरेंट हो तो वो आपका कायरलिटी शो करता है, ठीक है ना। जिसमें चारों ग्रुप डिफरेंट हो तो वो कायरलिटी शो करता है। नहीं बात समझ में आ रही, एक कार्बन था, यहाँ पर आपका सी डबल ओ एच पाया जा रहा था, ठीक है ना।
नीचे आपका कोई सा भी एक आर ग्रुप हो सकता था, यहाँ पर जो आपका एक अमीनो ग्रुप था यानी कि एन एच, यहाँ पर क्या था आपका एन एच टू हो सकता है, और यहाँ पर एक आपका हाइड्रोजन था, एक हाइड्रोजन था। यानी कि ऐसा कार्बन जिसके चारों ग्रुप जो है डिफरेंट हो, जिसके चारों ग्रुप डिफरेंट हो। यहाँ पर कार-, कार्बोक्सिलिक एसिड है, यहाँ पर अमीनो है, यहाँ पर हाइड्रोजन है, यहाँ पर आर ग्रुप है। तो इस ग्रुप को हम इसको बोला था आपका कायरल, यानी कि ये कैसा ग्रुप है, ये आपका कायरल अमाइनो एसिड है, यानी कायरलिटी जिसके चारों ग्रुप डिफरेंट हो, ठीक है ना, जिसके चारों ग्रुप डिफरेंट हो। तो याद रख लेना, यहाँ पर जब हम शुगर कायरलिटी की बात करते हैं तो डी डीऑक्सीराइबोज और राइबोज, डीऑक्सीराइबोज एंड आपका राइबोज दोनों को मिला करके हम कायरलिटी की बात करते हैं। कभी भी हम अकेले ये नहीं कह सकते कि डीएनए में कायरलिटी देखो या फिर आपका आरएनए में कायरलिटी देखो, दोनों को मिलाएंगे और तब हम इस बात को कहेंगे कि हाँ भाई अब कायरलिटी है। क्यों? क्योंकि देखो ये जो कार्बन है यहाँ पर हाइड्रोजन पाया जा रहा है, यानी कि डिफरेंट ग्रुप है, और यहाँ के जो कार्बन है यहाँ पर आपका ओ एच पाया जा रहा है, यानी कि दोनों क्या है, डिफरेंट है, दोनों क्या है, डिफरेंट है। इसी डिफरेंट ग्रुप होने के कारण इसको बोला जाता है शुगर कायरलिटी। इसको क्या बोला जाता है, sugar chirality. The sugar present in DNA is D two deoxyribose and the sugar present in RNA D ribose. Due to this D sugar component DNA and RNA molecule are chiral molecules. यानी कि देखो अब कायरल मॉलिक्यूल्स हम किसको बोलेंगे, डीएनए और आरएनए हमारा साथ में होना चाहिए, इन दोनों को कंपेयर करेंगे तभी हम कायरलिटी शब्द का यूज करेंगे। सिंगल डीएनए है, सिंगल आरएनए है तो तब हम कायरलिटी शब्द का यूज नहीं करेंगे। इस बात को याद रख लेना, गांठ बांध लेना, ठीक है ना, इस बात को याद रख लेना। अगर हम न्यूक्लियोटाइड शब्द का यूज कर रहे हैं तब हम कायरलिटी कह सकते हैं। न्यूक्लियोटाइड कायरलिटी तब कह सकते हैं, डीएनए कायरलिटी नहीं कह सकते, आरएनए कायरलिटी नहीं कर सकते, कह सकते। डीएनए आरएनए कायलाइट जो आपका कायरलिटी कह सकते हैं हम, ठीक है। तो आप इस बात को याद रख लेना। अब देखो क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट कायरलिटी, अब एक कायरलिटी हो गई, अब एक होती है आपकी आइसो आइसोफॉर्म, ठीक है ना। तो देखो एल आइसोफॉर्म को किसकी है कि अगर डीएनए सुपर कोइलिंग है तो वो बनाएगा आपका L isoform, DNA double helix है तो वो बनाएगा डी आइसोफॉर्म। अगर आपका एल आई एल जो है एल आइसोफॉर्म है तो वो वो बनाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड, और डी डीऑक्सीराइबोज है तो वो बनाएगा आपका डी, ठीक है ना, वो बनाएगा डी। तो ये जो आइसोफॉर्म है, ये जो आइसोफॉर्म है आप इनको याद रख लेना, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए अगर डीएनए सुपर कोइलिंग है तो वहाँ पर एल आइसोफॉर्म बनेगी या फिर डी आइसोफॉर्म बनेगी। तो डीएनए सुपर कोइलिंग में आपकी हमेशा एल आइसोफॉर्म बनती है।
ठीक है ना। तो इस बात को याद रख लेना। अब यहाँ पर जो है डीएनए डबल हेलिक्स भी याद रख लेना, डीएनए डबल हेलिक्स में डी फॉर्म बनती है, और ये एल और डी क्या होती है मैं आपको अमाइनो एसिड के चैप्टर में पढ़ा चुका हूँ बहुत ही डिटेल में, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ा चुका हूँ। तो ये बात आपको याद रखनी पड़ेगी क्योंकि इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। तो अब बढ़ते हैं थोड़ा और आगे, अब देख लेते हैं शुगर की पकरिंग क्या होती है, शुगर पकरिंग क्या होती है। तो देखो भैया, शुगर पकरिंग जब हम नापते हैं ना तो हम कहते हैं कि जो आपका फॉस, जो आपका जो शुगर है, यानी कि देखो ये शुगर आपकी थी, मैं यहाँ पर डायग्राम बना कर दिखाता हूँ आपको। ये मान लो आपकी कोई सी भी पेंटोज शुगर है, ठीक है ना, ये कौन सी शुगर आपकी पेंटोज शुगर है। तो ये यहाँ पर क्या था आपका, यहाँ पर H था मान लो, ये आपका दूसरा कार्बन था, दूसरा कार्बन था, ये आपका कौन सा था, तीसरा कार्बन है। एंड यहाँ पर जो है, यहाँ पर इस प्रकार से ये आपका नंबर चौथा कार्बन है और ये आपका पांचवा कार्बन है, और इस पांचवें कार्बन से आपका जुड़ता है क्या है, फॉस्फेट। फॉस्फेट जुड़ता है किस बॉन्ड से, फास्फोएस्टर बॉन्ड से, फास्फोएस्टर बॉन्ड से। तो अब शुगर पकरिंग क्या बत-, शुगर पकरिंग क्या बताती है कि इस फॉस्फेट और इस जो थ्री वाला OH है, थ्री ग्रुप का OH है एंड जो आपका टू ग्रुप का OH है, थ्री ग्रुप का OH एंड आपका जो थ्री ग्रुप का H है, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है भाई साहब, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, ठीक है ना। तो वो हमें बताती है शुगर पुकरिंग। शुगर पकरिंग क्या है कि भाई साहब ये क्यों यूज करते हैं, क्योंकि देखो अगर जो है इनके बीच की लेंथ कम होगी, इनके बीच की लेंथ कम होगी तो आपका हिंड्रेंस आएगा। हिंड्रेंस मतलब, हिंड्रेंस मैंने आपको अमाइनो एसिड में बता चुका हूँ, एक भीड़ वाला, भीड़ भाड़ वाला इलाका, यानी कि भीड़ भाड़ ज़्यादा होगी अगर ग्रुप पास में होंगे। और अगर ऐसा हुआ कि ग्रुप पास में हुए तो भाई साहब आपके बॉन्ड बनने में जो है प्रॉब्लम आने वाली है। तो अगर ग्रुप दूर दूर हुए यानी कि डिस्टेंस दूर है तब आपका बॉन्ड बहुत ही अच्छे से बनेगा और स्टेबल स्ट्रक्चर बनने वाली है। तो शुगर पकरिंग हमें ये ही बताती है। The ribose is a flexible ring that has two two preform sugar conformation में the ribose is a flexible ring that has two preferred conformation in polynucleotide. One is C three endo found mostly in RNA and in DNA single strand, ठीक है ना। दूसरी आपकी C two endo found most in कहाँ पर पाई जाती है, डीएनए के अंदर। कहने का मतलब क्या है कि देखो भाई साहब आपकी दो प्रकार की जो है यहाँ पर पॉलीन्यूक्लियोटाइड यानी कि दो कन्फर्मेशन होती है शुगर की, एक होती है सी थ्री एंडो, एक होती है आपकी सी टू एंडो।
सी थ्री एंडो में क्या होता है कि देखो भाई साहब, सी जो है अंदर की ओर चला गया, सी अंदर की, ये अंदर बाहर क्या होता है हम अभी बात करने वाले हैं। सी अंदर की ओर चला गया और टू एंडो मतलब टू अब क्या है अंदर की ओर चला गया, ठीक है ना, टू अंदर की ओर चला गया। तो देखो जैसे ही सी अंदर की ओर चला गया यानी कि अब इसके बीच की दूरी कैसी हो गई, कम हो गई, ठीक है ना, बीच की दूरी कम हो गई। बट सी जैसे ही बाहर की ओर आया तो यहाँ पर बीच की दूरी क्या हो गई, बीच की दूरी यहाँ पर अब बढ़ गई, ठीक है ना, बीच की दूरी बढ़ गई। यानी कि सी थ्री एंडो में जो लेंथ थी इस फॉस्फेट और इस आपका थ्री ओ एच ग्रुप के बीच में वो थी 5.9, कितनी थी 5.9 एंगस्ट्रॉन्ग। बट जैसे ही ये सी थ्री जो है वो एक्जो बाहर की तरफ आया तो यहाँ पर देखो ये अब ये अंदर की तरफ था, मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा और, ये अब आपकी अंदर की तरफ है इसलिए बोला गया इसको एंडो। यहाँ पर सी टू ये बाहर की ओर है, बाहर की ओर देखो ये अगर प्लेन पोलराइज है, अगर कोई अंदर की ओर जा रहा है तो उसको बोलेंगे एंडो, अगर कोई बाहर की ओर आ रहा है तो उसको बोलेंगे एक्जो। यानी कि इसको बोलेंगे एंडो, इसको बोलेंगे आपका क्या एंडो, और इसको बोलेंगे आपका एक्जो, इसको बोलेंगे आपका एक्जो, ठीक है ना। तो आप इतनी बात याद रख लेना। तो यहाँ पर जो है देखो तीन अंदर की ओर चला गया और जब तीन जैसा अंदर की ओर चला गया तो यहाँ पर जो डिस्टेंस है वो कम हो गई, यहाँ पर डिस्टेंस कम हो गई। बट यहाँ पर दो तो बाहर की ओर है, दो बाहर की ओर है, तो याद रख लेना ये सी थ्री एंडो मोस्टली जो होता है आपका आर एन ए में प्रेजेंट होता है, और डी एन ए अगर सिंगल स्टैंडर्ड फॉर्म में है तब आपका जो है ये सी थ्री एंडो होने वाला है, ठीक है ना। Point number one. Point number दूसरा, अगर सी टू एंडो है तो यहाँ पर जो है आपका डीएनए की ये एग्जाम्पल है, यानी कि लेंथ जो है यहाँ पर लेंथ जो है आपकी ज़्यादा होने वाली है। तो एक कारण ये भी है आपका जो डीएनए स्टेबल क्यों होता है कंपेयर टू आरएनए के, ठीक है ना। तो तीन हो गए, एक तो थायमीन पे जो मिथाइल ग्रुप होता है उसके कारण जो आपका शुगर होता है शुगर पे ओ ओ एच ग्रुप यानी कि दूसरे जो नंबर था, दूसरे कार्बन का जो नंबर था वहाँ पर ओ एच ग्रुप के कारण, और तीसरा नंबर हो गया ये शुगर पकरिंग के कारण, शुगर पुकरिंग के कारण। चौथा नंबर आपको बताना है, अगर आता है तो खैर मैं बता दूंगा, बट याद रखना अगर आपको चौथा नंबर आपको ही बताना है क्योंकि एक और है जिसके कारण ये होता है। चलो एक और मैं आपको बता देता हूँ, फिर मुझे आप बताना, ठीक है ना, फिर मुझे आप बताना कि मान लो जैसे कि हमारा डीएनए है, ठीक है ना, ये आपका क्या है डीएनए, तो डीएनए पे चार्ज होता है, आपको पता होगा निगेटिव चार्ज होता है due to phosphate group, due to phosphate group negative charge होता है, ठीक है ना। तो देखो आप क्या करेंगे, चार्ज निगेटिव चार्ज आपस में रिपल करने की कोशिश करेंगे, तो यहाँ पर तो स्टेबिलिटी कमज़ोर हो रही है, बट यहाँ पर एक आपका मेटल आ जाता है जिसको बोलते हैं एम जी टू प्लस, किसका बोलते हैं एम जी टू प्लस, जो हाईली डाइवेलेंट पॉजिटिव चार्ज रखता है, हाईली जो है डाइवेलेंट चार्ज रखता है, यानी कि इस निगेटिव चार्ज को इस पॉजिटिव चार्ज से कैसे कर देगा, फिंटूस कर देगा, फंटूस जिसको बोलते हैं शहरी भाषा में, ठीक है ना, यानी कि चार्ज टू चार्ज खत्म। तो यहाँ पर जो है जो डीएनए है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, यानी कि स्टेबिलिटी जो है वो अब ज़्यादा होने वाली है कंपेयर टू डीएनए। अब देखो आरएनए क्या होता है आपको पता होगा, सिंगल स्ट्रैंड का जो होता है ये होता है आपका आरएनए, सिंगल स्ट्रैंड होता है आपका आरएनए। अब यहाँ पर जो निगेटिव चार्ज हैं, ये जो निगेटिव चार्ज लगे हुए हैं ये आपस में एक दूसरे को इस प्रकार से, यानी कि ऊपर से नीचे परपेंडिकुलर जो है आपस में रिएक्शन करने की कोशिश करेंगे, इसलिए भी ये क्या होने वाला है, ये आरएनए अनस्टेबिलिटी की तरफ जाने वाला है। तो चार कारण मैंने आपको बता दिए, पांचवा कारण आप मुझे बताओगे क्योंकि इसका एक पांचवा कारण और है, ठीक है ना। तो भाई साहब इतनी बात याद रख लेना। चलो अब ये आपके साथ आपके सामने शुगर पकरिंग आई ना कि शुगर पकरिंग क्या होती है कि आपकी जो फॉस्फेट होता है और टू जो टू कार्बन होता है और थ्री कार्बन होता है उनके बीच की लेंथ कितनी होती है वो बताती है हमें ये शुगर पकरिंग, ठीक है ना। अगर सी थ्री एंडो है तो ये आरएनए और डीएनए में पाई जा रही है, डीएनए में भी सिंगल स्टैंडर्ड में, और सी टू एंडो है तो ये पाई जा रही है आपकी कहाँ पर, ये पाई जा रही है आपकी डीएनए के डबल हेलिक्स में। इतनी बात पता चली। आगे बढ़ते हैं, सी टू एंडो वही है आपका, देखो ये आपकी ये सी टू एंडो होने वाली है, ये सी थ्री एंडो होने वाली है। सी टू एंडो आपके डीएनए में पाई जाएगी और सी थ्री एंडो आपकी जो है RNA and single standard DNA में पाई जाने वाली है। मैं आपको बता चुका हूँ, सेम वही लिखा हुआ है जो मैंने आपको समझाया है यहाँ पर। अब यहाँ पर एक बात आ जाती है टोर्जन एंगल की। टोर्सन एंगल की, टोर्सन एंगल क्या होता है तो याद रख लेना, एक राइबोज में पांच टोर्सन एंगल होते हैं, तो ठीक है ना, एक राइबोज में, एक राइबोज में, राइबोज, ठीक है ना, एक राइबोज में कितने एंगल, कितने टोर्सन एंगल होंगे, पांच टोर्सन एंगल होंगे, ठीक है ना, पांच टोर्सन एंगल होंगे। बट एक न्यूक्लियोटाइड में, एक न्यूक्लियोटाइड में आपके सात टोर्सन एंगल होते हैं और इस टोर्सन एंगल के कारण भी डीएनए कैसा होता है, डीएनए की स्टेबिलिटी मेंटेन रहती है। तो अब पांच हो गए, अब छठा आपको बताना है, ठीक है ना, छठा आपको बताना है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप वो मुझे बताओ वो जो है, और ऐसी बात नहीं कि छोटा मोटा मतलब कोई स्टेटमेंट, बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। तो मैं ये एक आपको दे रहा हूँ, एक मैंने आपको अभी तक क्वेश्चन दिया है Chargaff का, और एक मैं ये काम दे रहा हूँ कि आपको बताना है डीएनए स्टेबल क्यों है, ठीक है ना। हो सके तो जो मैंने पांचों के पांचों बताए हैं इनको भी लिखने की कोशिश करना कमेंट में, और जो छठा आप अपनी तरफ से गूगल करके खोजोगे उसको भी लिखने की कोशिश कर लेना, ठीक है ना। अब देखो शुगर पकरिंग दो प्रकार की होती है, एक होती है आपकी एनवेलप, एक होती है ट्विस्टिंग। जो एनवेलप होती है, जिस प्रकार से एनवेलप होता है ना, एनवेलप देखो ये क्या हुआ, अब ये अंदर की तरफ जो आपका पेपर था जो पेपर था वो फोल्ड होकर के अंदर की तरफ हो गया, तो इसलिए इसको बोला गया एंडो, इसलिए इसको बोला गया एंडो। अब या तो ये सी थ्री एंडो हो सकता है, यानी कि तीसरे नंबर का कार्बन एंडो की तरफ जा सकता है, या फिर सी टू एंडो हो सकता है। सी थ्री हुआ तो इसका एग्जाम्पल क्या है आपका आर एन ए और सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए, ठीक है ना, सिंगल स्टैंडर्ड डी एन ए। और अगर सी टू एंडो हुआ तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है आपका डी एन ए। तो यहाँ पर आपको एग्जाम्पल याद रखने पड़ेंगे। इसके बाद जो ट्विस्टिंग, ट्विस्टेड, अ, आरएनए हुआ आता है, ट्विस्टिंग आरएनए जो है वो मतलब इतना खास नहीं होता, मोर स्टेरिक हिंड्रेंस शो करता है और लेस स्टेबल होता है, इसलिए यहाँ पर ये ज़्यादा मतलब इसको ज़्यादा भाव नहीं देते, कभी पढ़ा भी नहीं जाता। बट याद रख लेना C three exo C two endo ये आपका डीएनए में पाया जाता है, और C, C two exo and C three endo जो है आपका कहाँ पर पाया जाने वाला है, ये आपका पाया जाने वाला है आरएनए में, ठीक है ना, ये पाया जाने वाला है आरएनए में। अब देखो यहाँ पर और भी टर्म आती है, जैसे नॉर्दर्न, नॉर्दर्न मतलब एन टाइप, सदर्न, सदर्न मतलब एस टाइप, जो आपकी शुगर पकड़िंग। अगर देखो ये नॉर्थ की तरफ है, ठीक है ना, अब अगर देखो आपने ये वाला नॉर्थ किधर आता है, नॉर्थ किधर आता है, साउथ किधर आता है, ईस्ट किधर आता है, वेस्ट किधर आता है, अगर आपको ये बात पता है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो सेम वही कहने वाला है कि देखो अगर नॉर्थ की तरफ है, यहाँ पर क्या है कि नॉर्थ की तरफ अगर एंडो में है तो इसको बोला गया आपका नदन, इसको क्या बोला गया नदन। यहाँ पर एक्जो है, ये वाला एक्जो, ठीक है ना, ये वाला एंडो था, ये एक्जो था, ये फिर एंडो आ गया। अब यहाँ पर सदन मतलब साउथ की तरफ इधर की साइड में आ गया है ये, यानी कि इसको जो है अब ये वाला फॉर्म बोली जाएगी। यहाँ पर देखो सी थ्री एक्जो होने वाली है, ठीक है ना। तो आप इतनी बात को याद रख लेना, ये चीज़ वैसे नहीं पूछी जाती, मैंने केवल आपके लिए उसको समझाने के लिए बता दी है, याद रख लेना। तो अगर याद रखने वाली बात है तो इसको याद रख लेना कि इन दोनों के बीच में कितनी कितनी एंगस्ट्रॉम की लेंथ होती है, क्योंकि कभी-कभी ये स्टेटमेंट के लिए आपसे पूछ लिए जाते हैं। तो शुगर पुकरिंग आपके समझ में आ गई कि शुगर पकरिंग क्या होती है, बहुत अच्छी बात है। देखो अब एक और फॉर्म आती है जिसको हम बोलते हैं syn and anti form of nucleotide. अब ये सिन और एंटी फॉर्म क्या होती है, तो देखो भाई साहब जैसे कि आपको पता है कि ये पेंटोज आपकी एक शुगर है। मैं थोड़ा इसको समझाने की कोशिश करता हूँ, इसको मैं कहाँ पर समझाऊँ, चलो यहाँ पर समझा देता हूँ। वैसे ये फॉस्फेट ग्रुप है बट नहीं, पीछे ही समझाता हूँ, यहीं पर समझाता हूँ आपको मैं, एक सेकेंड। यहाँ पर देखो ये आपकी एक पेंटोज शुगर है, इससे कोई सा भी नाइट्रोजन यहाँ पर, यहाँ पर जुड़ने वाला होगा, ठीक है ना, नाइट्रोजन जुड़ने वाला होगा। अगर जो इसमें ग्रुप पाए जा रहे हैं, जो इसमें ग्रुप पाए जा रहे हैं, जो इसमें ये ग्रुप पाए जा रहे हैं, अगर ये डिफरेंट साइड में, ये डिफरेंट साइड में है तो इसको बोलेंगे एंटी, इसको बोलेंगे एंटी। अगर ये देखो ये वाले ग्रुप से ये इधर की साइड में जुड़ रहे हैं तो इसको बोलेंगे सिन। और अगर सिन होगा तो स्टेरिक हिंड्रेंस जो होगा वो आपका ज़्यादा होने वाला है, क्योंकि देखो यहाँ पर कैसी पोजीशन है, यहाँ पर आपकी सिस जो है सिन पोजीशन है, यहाँ पर सिन पोजीशन है और यहाँ पर आपकी भीड़ भाड़ अब ज़्यादा होगी, यानी कि स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा आने वाला है। तो जो सिन पोजीशन होती है वो आपकी जो है अनस्टेबल होती है। सिन पर कैसी पोजीशन होती है, अनस्टेबल पोजीशन आपकी होने वाली है, वी नहीं है आपका यू है, ठीक है ना। और जो एंटी होती है, एंटी का मतलब जहाँ पर आपके डिफरेंट, ये देखो ये आपकी एंटी है, यानी कि जो ग्रुप जुड़ा हुआ है, जो ग्रुप जुड़ा हुआ है वो दूसरे की साइड में जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। पेंटोज शुगर से ग्रुप दूसरे साइड से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर सेम साइड से जुड़ा हुआ था इसलिए बोला इसको सिस, यहाँ पर दूसरी साइड से जुड़ा हुआ है इसको बोल, इसलिए इसको बोला एंटी। यहाँ पर सेम साइड पे यहाँ पर देखो ये ओ ग्रुप आ गया और ये वाला जो ग्रुप है अब यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा होगा। इसी प्रकार से इन दोनों में स्टेरिक हिंड्रेंस होने वाला है। तो याद रख लेना सिन फॉर्म जो होती है हाईली स्टेरिक हिंड्रेंस शो करती है, जिस वजह से ये लेस स्टेबल होती है, ठीक है ना। तो इतनी बात आपको याद रखनी है, यानी कि सिन फॉर्म जो है लेस फेवरेबल है, जबकि आपकी एंटी फॉर्म जो है मोस्ट फेवरेबल होती है। तो इतनी बात समझ में आ गई, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है ना। अब चलते हैं आगे, अब चलते हैं भैया आगे। अब हमने फॉस्फेट ग्रुप देख लिया, शुगर पकड़िंग देख ली, उसमें कायरलिटी देख ली, नाइट्रोजनस बेस देख लिया। अब देख लेते हैं थोड़ा फॉस्फेट को कि फॉस्फेट क्या होता है। तो यहाँ पर एक टर्म, एक चीज़ आती है कि भैया चार्ज कैलकुलेट करके दिखाओ फॉस्फेट पर, चार्ज कैलकुलेट करके दिखाओ फॉस्फेट पर, कैसे करोगे चार्ज का कैलकुलेशन। तो यहाँ पर देखो भाई साहब, वैसे तो इसका आप डायरेक्ट जो है या तो ये याद रख लेना फॉर्मूला के माइनस में फॉस्फेट पर डीएनए पे चार्ज हमेशा कैसा आने वाला है, माइनस में आने वाला है, पहली बात। दूसरी बात, जितने आपके न्यूक्लियोटाइड होंगे उसमें एक जोड़ देना, वो आपका जो है चार्ज निकलने वाला है। यानी कि अगर मैं कहूँ यहाँ पर A A T C G A G C T, ठीक है ना, ये अगर ये इसका मैं कहूँ कि इस न्यूक्लियोटाइड, इस पॉलीन्यूक्लियोटाइड का आपको जो है चार्ज निकालना है, तो आप कितना चार्ज निकालने वाले हो इस पर, ठीक है ना। मुझे चार्ज निकाल कर बताऊँ, फॉर्मूला आपका ये है, आई होप आपने निकाला होगा। अब मैं निकालता हूँ one two three four five six seven eight, यानी कि एट न्यूक्लियोटाइड है, उसमें एक और जोड़ देंगे तो नाइन हो जाएगा आपका, और वो भी माइनस में, ठीक है ना, वो भी माइनस में। तो देखो भाई, अब इसको समझाना है कि किस प्रकार से माइनस में नाइन आया, तो मुझसे बता देना यार, मैं आपको बोर्ड पर समझाने की कोशिश करूँगा इसे, क्योंकि माउस से ये सही करके चलता नहीं है, बट चलो मैं फिर भी समझा देता हूँ। और अगर यहाँ पर समझ में नहीं आया तो मैं आपको बोर्ड पर समझाने की कोशिश करूँगा। आप मुझे बता देना कमेंट में कि आप यहाँ पर समझ गए हो या फिर नहीं समझे।
तो देखो भाई ये जो स्ट्रक्चर है ये आपकी एटीपी की स्ट्रक्चर है। ये किसकी स्ट्रक्चर है? एटीपी की। कैसा बताया कि ये आपकी एटीपी की स्ट्रक्चर है, क्योंकि यहाँ पर तीन फॉस्फेट ग्रुप आपके जुड़े हुए हैं। कितने फॉस्फेट ग्रुप जुड़े हुए हैं? तीन ग्रुप जुड़े हुए हैं। और जो बेस है वो कौन सा? एडेनिन है, इसलिए एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट की स्ट्रक्चर है, ठीक है ना, एटीपी की स्ट्रक्चर है। अब देख लो अगर हमें इसको ही न्यूक्लियोटाइड बनाना होता है, इसको न्यूक्लियोटाइड बनाना होता है तो हम जो दो ये फॉस्फेट ग्रुप है इनको बाहर निकाल देते हैं, दो फॉस्फेट ग्रुप को ये बाहर निकाल देते हैं, तब ये बन जाता हमारा न्यूक्लियोटाइड। अब एक फॉस्फेट पे याद रख लेना, एक न्यूक्लियोटाइड में स्टार्टिंग में जो है एक चार्ज फॉस्फेट पे ये होता है और एक चार्ज नीचे की साइड में होता है, यानी कि अब एक फॉस्फेट पे कितना चार्ज होने वाला है? दो चार्ज होने वाले हैं। एक न्यूक्लियोटाइड पे कितने चार्ज होने वाले हैं? दो चार्ज होने वाले हैं। बट इन सेकेंड कंडीशन जब ये किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड से जुड़ेगा, जब ये किसी दूसरे न्यूक्लियोटाइड पर जुड़ेगा तो वहाँ पर ये जो जुड़ेगा, तब मैंने आपको बॉन्ड भी बताया था कि C O P O O and C, ठीक है ना। यहाँ से आपका क्या होने वाला है, यहाँ से ये जो है ये किसी भी ये जो आपकी पेंटोज साइकिल होगी, ये, ये क्या होगी आपकी पेंटोज साइकिल होगी, और यहाँ से आपका नाइट्रोजनस बेस जुड़ा हुआ होगा कोई सा भी, ठीक है ना, नाइट्रोजनस बेस जुड़ा हुआ होगा। यानी कि एक आपका अमाइनो एसिड ये हो गया, दूसरा अमाइनो एसिड ये हो गया। अब यहाँ पर जो फॉस्फेट होता है, एक आपका जॉइंट होता है डबल बॉन्ड ओ से, डबल बॉन्ड ओ है मतलब यहाँ पर कोई सा भी आपका निगेटिव चार्ज नहीं होता, और एक होता है आपका सिंगल बॉन्ड ओ से कनेक्ट, ठीक है ना, किससे होता है? सिंगल बॉन्ड ओ से कनेक्ट। यहाँ पर आपका निगेटिव चार्ज पाया जाता है, ठीक है ना। कैसा चार्ज पाया जाता है? निगेटिव। यानी कि अब आपके दो न्यूक्लियोटाइड हो गए, दो न्यूक्लियोटाइड हो गए, तो यहाँ पर चार्ज कितने बैठ रहे हैं गिन लो, एक आपका चार्ज ये, एक ये, दो एंड तीन। अब चार्ज कितने बैठ रहे हैं? तीन चार्ज आपके बैठ रहे हैं, ठीक है ना। अगर यहीं पर मान लो हम एक और न्यूक्लियोटाइड को ऐड करें, एक और न्यूक्लियोटाइड को ऐड करेंगे तो देखो फॉस्फेट आपका कहाँ से जुड़ेगा, इस थ्री ओ एच से, ठीक है ना, थ्री ओ एच से जुड़ने वाला है। यानी कि सेम फिर अगर मैं इसको यहाँ से, चलो मैं यहाँ पर बनाने की कोशिश करता हूँ, एक आपका फिर दोबारा से C O P, C O P O C, फिर ये एक किससे जुड़ जाएगा, एक पेंटोज शुगर साइकिल से, एक आपका किससे जुड़ेगा, पेंटोज साइकिल से, और यहाँ पर क्या होने वाला है, अमाइनो एसिड, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी एक चार्ज अब ये आ जाएगा, क्योंकि देखो एक जो होगा डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ होगा जिसके पास कोई चार्ज नहीं होगा, और एक जुड़ा हुआ होगा ये सिंगल ऑक्सीजन से, जिसके पास एक चार्ज होने वाला है। तो अब यहाँ पर तीन न्यूक्लियोटाइड होगा, यानी कि पहला न्यूक्लियोटाइड ये वाला, दूसरा न्यूक्लियोटाइड ये वाला और तीसरा न्यूक्लियोटाइड आपका जो है ये वाला, ठीक है ना। अब चार्ज गिन लो, चार्ज कितने हैं, तो भैया एक चार्ज ये वाला हो गया, दूसरा चार्ज ये वाला, तीसरा चार्ज ये वाला एंड नंबर फोर वाला चार्ज ये वाला। इसलिए जो जो पहला अमाइनो एसिड आता है, सॉरी जो पहला न्यूक्लियोटाइड आता है उस पर याद रख लेना, पहले न्यूक्लियोटाइड पर हमेशा कितने चार्ज आते हैं, दो न्यूक्लियो चार्ज आते हैं। उसके बाद जितने भी न्यूक्लियोटाइड जुड़ेंगे उन सब पे सिंगल चार्ज होने वाला है। बस इस बात को याद रख लिया तो बहुत ही अच्छी बात है, तब आप आँख मीच करके फॉस्फेट पे चार्ज कैलकुलेशन कर सकते हो। अगर आपको 25 न्यूक्लियोटाइड दिए गए हैं उसमें एक जोड़ दो 26 न्यूक्लियोटाइड हो जाएंगे, वो भी चार्ज कैसा होगा, निगेटिव में चार्ज होने वाला है। तो इतनी फॉस्फेट की कहानी थी जो कि मुझे तुम्हें सुनानी थी, ठीक है ना। अब मेन फंक्शन याद रख लेना कि जो नाइट्रोजनस बेस है वो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बॉन्डिंग वो बनाता है, स्टैकिंग इंटरेक्शन करता है, यानी कि कहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड बनना है, कहाँ पर डबल बॉन्ड बनना है। दो ओलिगोन्यूक्लियोटाइड को कौन जोड़ रहा है, दो ओलिगोन्यूक्लियोटाइड को ये नाइट्रोजन बेस ही जोड़ना है। यानी कि देखो ये अगर आपका डीएनए है तो जो नाइट्रोजनस बेस जुड़े होते हैं, यहाँ पर भी आपका एक नाइट्रोजनस बेस ये रहा, एक नाइट्रोजनस बेस ये रहा, और इस नाइट्रोजनस बेस के कारण ही स्टैकिंग हो पाती है, यानी कि बॉन्डिंग हो पाती है। दो ओलिगोन्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ पाते हैं, यानी कि एक ओलिगोन्यूक्लियोटाइड बॉन्ड ये, एक ये, यहाँ पर जो आपका एन होता है यानी कि नाइट्रोजनस बेस होता है, यहाँ पर भी आपका क्या होने वाला है, नाइट्रोजनस बेस होने वाला है, और इनके बीच में जो आपका स्टैकिंग होती है यानी कि बॉन्डिंग होती है, यानी कि दो स्ट्रैंड को जोड़ने का काम कौन करता है, नाइट्रोजनस बेस करता है। इसके बाद नाइट्रोजनस बेस के कारण ही इसमें एब्जॉर्प्शन पाया जाता है, यानी कि यूवी एब्जॉर्प्शन पाया जाता है, यूवी एब्जॉर्प्शन पाया जाता है। और आपको पता होना चाहिए डीएनए का यूवी एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होता है, तो वैसे मैंने आपको बता रखा है टू सिक्सटी, टू सिक्सटी नैनोमीटर या फिर एंगस्ट्रॉन्ग, ये आपको बताना है, ठीक है ना। 260 नैनोमीटर या फिर 260 एंगस्ट्रॉन्ग। यूनिट कन्वर्जन आपको मैं आज बताने वाला हूँ, यूनिट कन्वर्जन कैसे करें, ठीक है ना, तो उसके लिए भी आप तैयार रहना। तो आपको केवल यहाँ पर यह बताना है 260 एंगस्ट्रॉन्ग है या फिर 260 नैनोमीटर। आप गाइज जवाब नहीं देते, कमेंट नहीं देते, चलो कोई नहीं, वो आपकी इच्छा है, कमेंट दो ना दो, मेरा काम है यहाँ पर आपको केवल पढ़ा कर जाने का, ठीक है ना। कोई क्वेश्चन होता है डायरेक्ट पूछो ना क्वेश्चन, अगर आप बाकी में सी एस आई आर के लिए पढ़ना चाहते हैं यहाँ पर क्वेश्चन पूछो, ठीक है।
ये था आपका नाइट्रोजनस बेस के लिए। अगर हम शुगर की बात करें तो शुगर हमें कायरलिटी प्रोवाइड कराता है, थ्री डी स्ट्रक्चर प्रोवाइड कराता है, और पकरिंग, जो पकरिंग हमने देखी वो शुगर के अंदर ही देखी, ठीक है ना। तो पकरिंग जो प्रॉपर्टी मिलती है वो भी हमें शुगर के कारण मिलती है। फास्फेट क्या काम करता है, निगेटिव चार्ज फास्फेट के कारण आता है, बैकबोन प्रोवाइड कराता है, और एनर्जी प्रोवाइड भी हमें कौन करवाता है, फॉस्फेट। क्योंकि हमने देखा था तीन फॉस्फेट थे, अल्फा बीटा गामा। गामा टूटा था तब भी एनर्जी मिलेगी, बीटा टूट रहा था तब भी एनर्जी मिलेगी। बॉन्ड एनर्जी मैं आपको बता चुका हूँ, अल्फा बीटा गामा। सबसे पहले गामा बॉन्ड खाली होगा, गामा बॉन्ड खाली होगा तो नियरली आपको कितनी एनर्जी मिलने वाली है, 3.3 की बताई थी। और अगर आपका बीटा दूसरी बार आपका बीटा टूटेगा, और बीटा में मैंने आपको बताया था 7.6, एंड इसके बाद आपका अगर अल्फा टूटा, अल्फा की याद रख लेना 8.6, ठीक है ना, 8.6 के ऑलमोस्ट, ठीक है ना। तो एनसीईआरटी में बीटा और गामा की जो है एक जैसी ही बॉन्ड एनर्जी दे रखी है, बट ये सही नहीं है। गामा की बॉन्ड जो अल्फा होता है, अल्फा की बॉन्ड एनर्जी जो होती है वो हमेशा ज़्यादा होती है, ठीक है ना, इस बात को याद रख लेना। और शुगर और फॉस्फेट आपके दोनों कंबाइन मिल करके ये आपका बैकबोन का निर्माण करते हैं, तो इस बात को भी याद रख लेना। अगर फॉस्फेट अकेला दिया हुआ है तब आपको जाना है फॉस्फेट पे, और फॉस्फेट अगर शुगर बैकबोन के लिए दिया गया है तब क्वेश्चन में आपको आंसर टिक करना है शुगर प्लस फॉस्फेट पे, तो आप इतनी बात भी याद रख लेना। अब बढ़ते हैं थोड़ा सा और आगे। अब स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए, वैसे अब यहाँ के बाद जितना भी हम मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में बात करने वाले हैं, अब तक जो हमने पढ़ा वो जितना मैंने पीछे पढ़ा, अब मैं इस बात को मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में नहीं बताऊंगा, बट हाँ इस बात को मैं मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में लेकर के चलने वाला हूँ, तो आपका डबल बेनिफिट है। यहाँ पर भी मैं आपको ज़्यादा नहीं बताने वाला, थोड़ा कम ही बताऊंगा, बट थोड़ा बेसिक बताऊंगा, बट यहाँ पर जो बताऊंगा मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में मैं आपको नहीं बताने वाला, तो यहाँ पर देख लो भाई साहब पहले, क्योंकि देखो टाइम वेस्ट करने से कोनो फ़ायदा नहीं। स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए क्या होता है, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है, वाटसन एंड क्रिक ने दी थी। कब दी थी ये आपको पता होना चाहिए। इससे पहले एक लेडी आई थी जिसका नाम था रोसलिन फ्रैंकलिन। रोसलिन फ्रैंकलिन ने सेम काम किया था एक्सरे डिफ्रेंसिएशन को लेकर के, जो काम वाटसन एंड क्रिक ने किया था, बट कमी एक होगी, वाटसन एंड क्रिक ने अपने आप को जो अपना काम था उसको पब्लिश कर दिया, बट जो फ्रैंकलिन थी वे अपने काम को पब्लिश नहीं कर पाई, और इस बात का दुख है। और जो कि है जब सिक्सटी ऑलमोस्ट नाइन्टी फिफ्टी शायद एट्टी
ओ भैया एक बात तो निकाल दी यार।
बाबा बाद में निकाल लियो, ऐसे चले जाओ।
एक बात याद रखना कि आपका जो डीएनए था, डीएनए का वाटसन एंड क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन में जो है वो मॉडल दिया था, ठीक है ना, उन्नीस सौ तिरपन में मॉडल दिया था और इनको नोबेल प्राइज मिला था वाटसन एंड क्रिक को उन्नीस सौ बासठ के आसपास, ठीक है ना, उन्नीस सौ बासठ के आसपास इनको जो है नोबेल प्राइज मिला था। बट इन्होंने ये मॉडल कब दिया था, उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन में दिया था वाटसन एंड क्रिक ने। और इससे पहले उन्नीस सौ इन्होंने मार्च में दिया था, मंथ भी याद रख लेना, एक्चुअली मैंने वो डीप जा करके पढ़ा है इनकी स्टोरी को, तो इन्होंने मार्च में दिया था। तो वहीं पर जो फ्रैंकलिन थी, फ्रैंकलिन ने जो काम वाटसन एंड क्रिक ने किया वही काम इन्होंने जो है उन्नीस सौ इक्यावन में कर लिया था फ्रैंकलिन ने, ठीक है ना। फ्रैंकलिन एक लेडी थी, लेडीज थी, हालांकि केवल सैंतीस साल की उम्र में ही वे मर गई, जिसका बहुत ज़्यादा दुख है। I am die hard fan जिसको बोलते हैं ना, डाई हार्ट फैन, और रोसलिन फ्रैंकलिन जब मैंने उनको पढ़ा तो देखो भाई क्या था, उन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन में ही दे दिया। अब जो उन्नीस सौ इक्यावन में जब दे, मतलब उन्होंने ये सब डिस्कवरी करके अपना पैक करके रख दिया, ठीक है ना। बट वहीं पर जो उनके कलीग थे, जो उनके कलीग थे, जो स्टूडेंट थे, उन्होंने उनकी डिस्कवरी को कर दिया लीक, उन्होंने उसकी डिस्कवरी को कर दिया लीक, ठीक है ना। और जब भाई साहब कोई डिस्कवरी लीक होती है तो भाई साहब जो ये पीएचडी करने वाले होते हैं ना, हम, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, हम ताक में रहते हैं कि हम किसी दूसरे की जो रिसर्च है उस पर किस प्रकार से कब्जा करें, ठीक है ना। तो हो सकता है, मैं यहाँ पर डायरेक्टली नहीं कह रहा कि वाटसन एंड क्रिक ने ऐसे किया, बट हो सकता है, ठीक है ना। तो भाई साहब जैसे ही इनकी जो रिसर्च थी वो लीक हुई, मार्च के महीने में उन्नीस सौ तिरपन में वाटसन एंड क्रिक ने जो है ठा करके ये, ये जो है मॉडल प्रस्तुत कर दिया। बट इससे पहले एक्सरे डिफ्रेंशिएशन पे फ्रैंकलिन ने जो है वो मॉडल डिस्कवर कर दिया था, ठीक है ना। तो इसकी बात बाद में पता चली उन्नीस सौ पचपन उन्नीस सौ सत्तावन तक पता चली। उसके बाद ये डिसाइड हो गया कि चलो भाई कोई बात नहीं, जो नोबेल प्राइज़ है वो हम तीनों को देंगे, वाटसन, वाटसन को भी देंगे एंड क्रिक को भी देंगे एंड आपका फ्रैंकलिन को भी देंगे। बट प्रॉब्लम ये हो गई, नोबेल प्राइज़ आपका मिला उन्नीस सौ बासठ में, नोबेल प्राइज़ का मिला उन्नीस सौ बासठ में, उससे पहले ही फ्रैंकलिन की जो थी वो डेथ हो गई, फ्रैंकलिन जो है मर गई केवल सैंतीस साल की अवस्था में, ठीक है ना। तो करेगा कौन, भरेगा कौन। देखो भाई ऐसा काफ़ी बार हो चुका है। अब जितने भी इंडियन रिसर्चर जाते हैं ना बाहर, बाहर विदेशों में, तो दिमाग उनका, काम उनका, लेकिन फल कौन ले लेता है, जो बाहर करवा रहे हैं, ठीक है ना, जो बाहर आपको रिसर्च करवा रहे हैं। जैसे कि रामानुजन को जो आपके नाम है एक्चुअली मेरा उनसे सही करके प्रोनाउंसिएट नहीं करा जाता।
रामानुजन को ले लो आप, ठीक है ना, रामानुजन ने भी काफ़ी अच्छी डिस्कवरी की, बट सारा श्रेय किसको जाता है, वहीं पर जो मतलब अंग्रेज़ थे उनको ही जाता है, ठीक है ना। इसके बाद जितने भी आपके आर रामाचंद्रन ले लो, तो मतलब करते कौन है, करते इंडियन हैं, लेकिन बाहर चले जाते हैं और बाहर जाने के बाद इनकी जो रिसर्च होती है वो दूसरे इन पर कब्जा कर लेते हैं, ठीक है ना। इसलिए जो है भाई साहब अपनी रिसर्च को अपने पास रखो, ठीक है ना, और पहले पब्लिश करो, चाहे जर्नल हो चाहे आपका कोई सा भी मतलब पब्लिक पब्लिक सेक्टर हो, वहाँ पर पब्लिश करो, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब ये है जब आप कर रहे हो मेहनत तो आपको इस श्रेय जाना चाहिए ना, फ्रैंकलिन की तरह नहीं कि फ्रैंकलिन बेचारी मतलब करा। इसी प्रकार से जिसने मेज में जंपिंग जीन जंपिंग जीन की डिस्कवरी की थी मेज में, बेबी एक लेडी थी, उनको भी श्रेय नहीं गया। तो भाई साहब बस यही होता है, ठीक है ना। तो इसलिए अपने रिसर्च का थोड़ा ध्यान रखो, ठीक है ना। अपनी रिसर्च के बारे में टॉपिक का नाम बताओ कि इस टॉपिक पर कर रहा हूँ, कभी भी उसकी एक्स वाई जेड मत बनाओ, बताओ कि मैं इस हिसाब से टॉपिक कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो इस बात को ध्यान रखना। तो स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए हम वैसा आगे पढ़ने वाले हैं, और स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए में काफ़ी कुछ है। वाटसन एंड क्रिक आप स्टार्टिंग से पढ़ते हुए आ रहे होंगे। ये रोशन, ये थी आपकी जो मतलब रियल वुमेन हीरो थी, ठीक है ना, हीरो थी वुमेन। हीरोइन तो एक शब्द हो गया, हीरोइन कोई शब्द नहीं होता, हीरो शब्द होता है। ये जेंडर डिसाइड नहीं करता, चाहे मेल हो या फीमेल हो, हीरो ही बोला जाता है, बट मेल और फीमेल हीरो बोला जाता है, हीरोइन कोई शब्द नहीं है इंग्लिश ग्रामर में, इस बात को भी याद रख लेना, ठीक है ना। विल्किंस इनका नाम था, तो काफ़ी अच्छी थी रोस, रोसलिंड फ्रैंकलिन, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस में। तो वन टर्न क्या होता है, ठीक है ना, ये मेजर ग्रुप माइनर ग्रुप, ये सब मैं आपको मोलिकुलर बारे मोलिकुलर बायोलॉजी में बताने वाला हूँ। रोस रोसलिंड फ्रैंकलिन जो थी इनके बारे में कुछ लिखा हुआ है, एक्सरे डिफ्रेंसिएशन पे काम किया था। इसके बाद A D N A, V D N A, Z D N A differentiation आपको पता होना चाहिए। मैं थोड़ा इंपॉर्टेंट आपको बता देता हूँ कि major group and minor group आपको पता होने चाहिए, इसको याद रख लेना, कोई कोड बना लेना और इसको याद रख लेना। जेड डी एन ए ही केवल आपका लेफ्ट हैंडेड डी एन ए होता है, बी डी एन ए और ए डी एन ए हमेशा आपके राइट हैंडेड होते हैं, इस बात को भी याद रख लेना, ठीक है ना। इतनी बात याद रख लोगे बहुत अच्छी बात है। इसके बाद एक बात और याद रख लेना कि हेलिक्स पिक्स, जो हेलिक्स पिच होती है वो कितने की होती है, ठीक है ना। तो हेलिक्स पिच को भी याद रख लेना। बस ये तीन बात याद रखने की है। शुगर पुकरिंग में मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपका डीएनए होगा तो डीएनए में आपका सी टू एंडो जो होती है वो मोस्टली पाई जाती है, सी टू एंडो मोस्टली पाई जाती है। बी डीएनए और जेड डीएनए में आपके सी टू एंडो पाई जा रही है, जबकि ए डीएनए में आपका सी थ्री एंडो पाई जा रही है, ठीक है ना।
इतनी बात याद रख लेना। ये आपको खैर नहीं चमक रहा होगा क्योंकि इसका रेजोल्यूशन बहुत ही कम है, तो ये आपको पीडीएफ में देखने को मिल जाएगा, सेम वही है। इसके बाद एक बात और आती है कि न्यूक्लियोसाइड के क्या नाम होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के नाम क्या होते हैं। तो जो न्यूक्लियोसाइड होता है किससे मिलकर के बना होता है आपका, nitrogenous base and pentose cycle से। तो अगर किसी के पीछे सीन लग गया, किसी के पीछे एस I N E है, ठीक है ना, सॉरी I N E है, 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 तो वो है न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइड यानी कि अगर साइड है तो पीछे आपका आई से स्टार्ट होने वाला है, आई से स्टार्ट होने वाला है। और न्यूक्लियोटाइड है तो ए टी, ए टी सबके पीछे क्या लगा हुआ है मिलेगा आपको, A T E, A T E, A T E, A T E पीछे मिलने वाला है। तो इसको बोल सकते हैं हम अगर टाइड, टाइड है तो टी ए, किसको क्या बोलेंगे, टी ए, ठीक है ना, इसको क्या बोलेंगे, टी ए। तो एक निमोनिक्स बनता है यहाँ पर, याद रख लेना, निमोनिक्स का नाम है सीता, ठीक है ना, निमोनिक्स का नाम क्या है, सीता। यानी कि अगर आपके साइड है तो आपका आई से स्टार्ट होने वाला है, यानी कि आई पे ख़त्म होगा। जैसे कि आपका यहाँ पर देखो एडिनोसिन, डीऑक्सी एडिनोसिन, ग्वाइनोसिन, यानी कि ई आ रहा है, आई आ रहा है साइड में। और अगर टाइड है तो एट आएगा, यानी कि एडिन, एडिनाइलेट, डीऑक्सी एडिनाइलेट, यानी कि टी में ए आने वाला है। तो इस कोड को मत भूलना, चाहे आपका न्यूक्लियोसाइड के लिए हो, न्यूक्लियोटाइड के लिए हो। कभी-कभी दो नंबर में पूछ लिया जाता है कि बताइए इसमें से न्यूक्लियोसाइड कौन सा है, न्यूक्लियोटाइड कौन सा है। तो अगर आपको पीछे सफिक्स में क्या लगा हुआ है वो उस बात का पता है तो आप बड़े आराम से बता सकते हो। और सफिक्स में क्या लगा हुआ है इसके लिए आप ये सीता नाम का कोड याद रखना, ठीक है ना। यानी कि साइड है तो उसमें I N E आएगा और टी है तो यानी कि न्यूक्लियोटाइड है तो उसमें ए टी ई आएगा, ठीक है ना। इतनी बात पता चली, बहुत ही अच्छी बात है। D N A R N A में कुछ अंतर है, ये आप देख लेना, कोई मतलब अगर कोई सा अंतर ना समझ में आए तो पूछ लेना, बट इनको पढ़ जरूर लेना, ठीक है ना। अभी मैं पढ़ जरूर लेना, मैं आपको ज़्यादा नहीं बता रहा। ये D N A, D R N A आपका सिंगल फॉर्म में आता है, डी एन ए आपका डबल फॉर्म में आता है, इस बात को भी याद रख लेना। D N A R N A जो है सेम वही है। आर एन ए जो है काफ़ी टाइप का होता है। आर एन ए में यूरेसिल पाया जाता है, थायमीन की जगह थायमीन आपका डी एन ए में पाया जाता है, ठीक है ना। अब देखो एक बात और आती है, अभी तक हमने पढ़ा, आपने भी पढ़ा होगा कि जो आपका डबल हेलिक्स डीएनए क्या होता है, बट अब हम पढ़ेंगे ट्रिपल हेलिक्स डीएनए। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, ट्रिपल हेलिक्स डीएनए, उसके बारे में थोड़ा पढ़ लो। मान लो ये आपका डबल हेलिक्स डीएनए था, बट यहाँ पर आपका अगर एक और यहाँ पर ओलिगोन्यूक्लियोटाइड आ जाए, एक और ओलिगोन्यूक्लियोटाइड आ जाए, तो अब इसको बोल देंगे टर्सरी डीएनए, टर्सरी डीएनए। और याद रखना यहाँ पर जो होता है टी ए टी ए, यानी कि ये दो जो होंगे, ये टी होगा, ये आपका ए होगा, और फिर ये जो तीसरा जुड़ा हुआ है ये दोबारा से टी होने वाला है, ये दोबारा से क्या होने वाला है, टी होने वाला है, ठीक है ना। तो एक तो ये बनेगा, दूसरा इसका बनेगा सी ए सी ए सी, ठीक है ना, सी ए सी। यानी कि देखो अगर मैं अब यहाँ पर तीन बनाऊँ, यानी कि एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, एंड आपका तीसरा ये हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर C A C A T C A T, इस प्रकार से ये आपका जो है बॉन्डिंग होगी। सेम बाकी सब चीज़ वही है जो आपकी मतलब पीछे डबल हेलिक्स में थी, बट यहाँ पर याद रखना ये मैंने क्यों लिखा टी ए टी और सी ए सी, क्योंकि ये दोनों ही ज़्यादा जब जब आपका टर्सरी स्ट्रक्चर होता है तो ये दोनों ही अमाइनो एसिड, यानी कि टी ए और सी सॉरी यो यहाँ पर सी जी है, ठीक है ना, यहाँ पर क्या है सी जी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या आपका सी जी सी, यहाँ पर क्या है सी जी सी, ठीक है ना, सी जी सी, ठीक है। तो यानी कि ये दो प्रकार के ही आपके जो है ज़्यादा बॉन्डिंग होती है इन दो प्रकार की, ठीक है। तो यहाँ पर इतनी बात समझ गए, समझ गए, बहुत ही अच्छी बात है। अब एक आता है आपका, इससे ज़्यादा कुछ आपको याद नहीं रखना, इससे ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। क्वार्टनरी डीएनए कभी नहीं पूछा जाता, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये होता है। एक बात और याद रख लेना, चलो जब आप याद रख ले रख रहे हो तो यहाँ पर जो हुगस्टीन है, जो आपका हुगस्टीन है, हुगस्टीन जो पेयरिंग है, जब मैंने बताया था आपको कि Watson pair, Watson and Crick pairing होती है एंड हुगस्टीन पेयरिंग होती है, तो यहाँ पर आपकी हुगस्टीन पेयर पेयरिंग होती है, ठीक है ना। यानी कि इनके बीच में कैसी पेयरिंग होगी, हुगस्टीन। और हुगस्टीन के लिए मैंने आपको बताया था छिहत्तर चौंतीस, ठीक है ना। तो आपको ये भी नहीं भूलना है छिहत्तर चौंतीस वाला। इतनी बात पता चली, बहुत ही अच्छी बात है। अब हम चलते हैं क्वार्टनरी डीएनए स्ट्रक्चर, यानी कि क्वार्टनरी डीएनए स्ट्रक्चर, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, जो अमाइनो एसिड होते हैं एक प्लेन में होते हैं, एक जो अमाइनो एसिड होते हैं एक प्लेन में होते हैं। मान लो ये ए है, ये ए है, ये टी है आपका, ये जी है एंड ये सी है। तो जो बॉन्डिंग होगी इसके बीच में और इसके बीच में होने वाली है। बट यहाँ पर मैंने उल्टा लिख दिया, इसको मैं थोड़ा सा सही करने की कोशिश करता हूँ कि मान लो ये आपका कोई भी प्लेन है, ये आपका कोई भी प्लेन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ए है, ये आपका ए है, ये आपका टी है, ये आपका सी है, ये आपका जी है। तो जो पेयरिंग होगी वो इस ए टी और जी सी के बीच में पेयरिंग होने वाली है। यानी कि अब आपके चार यहाँ पर क्या होने वाले, स्टैंड होने वाले हैं। एक दो स्टैंड ये रहे, तीसरा स्टैंड ये आ जाएगा एंड नंबर चौथा स्टैंड आपका ये आ जाएगा। इसको बोलते हैं क्वार्टनरी स्ट्रक्चर। इसको क्या बोलते हैं, क्वार्टनरी स्ट्रक्चर। सेम यहाँ पर भी होने वाला है कि पेयरिंग जो होगी, जो पेयरिंग होगी वो आपकी हुक स्ट्रिंग पेयरिंग होगी। वो कैसी होगी, हुक स्टीयरिंग पेयरिंग यहाँ पर होने वाली है, ठीक है ना। तो आप इस बात को भी याद रख सकते हो। अब यहाँ पर एक बात और याद रख लेना भाई साहब कि यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो अमाइनो एसिड मिलते हैं वो कौन सा मिलता है, ग्वाइनिन। तो वो कौन सा मिलता है, ग्वाइनिन। क्योंकि जब ये आपकी फोर पेयरिंग होगी तो इसके कैप पे यानी कि यहाँ पर भी और यहाँ पर भी जो पेयरिंग होने वाली है वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या मिलेंगे, जी जी, ठीक है ना। तो जी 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 ग्वाइनिन सबसे ज़्यादा क्वार्टनरी स्ट्रक्चर मिलते हैं, हुंग स्ट्रिंग पेयरिंग होती है। इतनी बात आपको याद रखनी है। इसी के साथ दोस्तों आपको टर्सरी स्ट्रक्चर क्वार्टनरी स्ट्रक्चर में ज़्यादा कुछ मालूम नहीं होना चाहिए, ना ही ये कभी आपसे पूछे जाते हैं, लेकिन हाँ आप अपने आप को जो है फेमस बना सकते हो कि आपको टर्सरी स्ट्रक्चर डीएनए की और क्वार्टनरी स्ट्रक्चर के बारे में पता है। तो इसी के साथ दोस्तों ये लेक्चर हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अब मिलते हैं आपसे कार्बोहाइड्रेट के लिए, बट कार्बोहाइड्रेट से पहले मैं यूनिट कन्वर्जन पढ़ा देता हूँ, क्योंकि मैंने जो है थोड़ा सा वादा किया था कि मैं जो है यूनिट कन्वर्जन आपको पढ़ाऊँगा। तो मैं अब जाने वाला हूँ बोर्ड पर, जिसमें मैं आपको यूनिट कन्वर्जन पढ़ाऊँगा और कल हम बात करेंगे कार्बोहाइड्रेट के बारे में, उसके बाद बायोकेमिस्ट्री आपकी फिनिश, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।